एक से अड़तीस मुखी तक भी लिखा हुआ है कि रुद्राक्ष होता है। शास्त्र ये बोलते हैं कि रुद्राक्ष धारणम च श्रेष्ठम किंचिदपि न विद्यते, मतलब रुद्राक्ष धारण करने से बड़ा कोई भी कार्य श्रेष्ठ नहीं है। तो पद्म पुराण में भी भगवान शिव कार्तिकेय को कहते हैं कि अगर बिना मंत्र उच्चारण के भी रुद्राक्ष को कोई पहन लेता है तो उसके इतने फायदे हैं कि मैं बतला नहीं सकता, बट अगर मंत्र उच्चारण के बाद इसको पहन लिया जाए तो मैं अगले एक हज़ार साल लूंगा इसके फायदों को बतलाने के लिए। तो जैसे लोग कहते हैं कि हमने इसको मंदिर में रख दिया, भगवान के आगे रख दिया, तो मतलब भोलेनाथ ने प्रोड्यूस किया तो वो उनके लिए नहीं है, वो आपके लिए।
जी, आज का पॉडकास्ट मेरा पर्सनली बहुत ज्यादा फेवरेट एपिसोड है बिकॉज आज का टॉपिक ऐसा है जो आपको इंडियन इंटरनेट पे कहीं नहीं मिलने वाला। बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल बातें, बहुत ज्यादा क्लैरिटी वाली बातें, सबसे ज्यादा फेवरेट एपिसोड बिकॉज आज का पॉडकास्ट है रुद्राक्ष पे। इस पॉडकास्ट के बाद आपको कुछ और जानने की जरूरत नहीं पड़ेगी रुद्राक्ष के बारे में। रुद्राक्ष कैसे उत्पन्न हुआ, शिव जी के आंसू हैं रुद्राक्ष, क्या इसके पीछे बैक स्टोरी है, कैसे पता करें कि रुद्राक्ष असली है या नकली है, क्या इसके मेडिकल बेनिफिट्स हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट, हमने इस पॉडकास्ट में हर एक मुखी रुद्राक्ष के बारे में बात करी है और हर एक मुखी रुद्राक्ष के बेनिफिट्स के बारे में बात करिए, किन को पहनना चाहिए, किन नंबर्स वालों को पहनना चाहिए, किस राशि अनुसार पहनना चाहिए, सब कुछ इस पॉडकास्ट के बाद आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये कंप्लीट बुकलेट है। हर मुखी रुद्राक्ष की बात करिए, आपके लिए रुद्राक्ष की बात करिए कि कौन सा रुद्राक्ष आपको पहनना चाहिए और क्या पहनना चाहिए या नहीं पहनना चाहिए। क्या आप फिजिकल जब होते हो अपने पार्टनर के साथ तब रुद्राक्ष उतारना चाहिए। हमने ये भी बात करी है कि अगर आप अल्कोहल कंज्यूम करते हो तो क्या रुद्राक्ष पहनना चाहिए या नहीं पहनना चाहिए, आप नॉनवेज खाते हो तो क्या रुद्राक्ष पहनना चाहिए या नहीं पहनना चाहिए। ये सारी बातें फैक्ट्स के साथ कहां पे लिखी हुई है, ये सब के साथ सारी चीजें आप तक बिल्कुल क्लैरिटी में, बिल्कुल प्योर नॉलेज आ रही है जो इंडियन इंटरनेट पे अवेलेबल ही नहीं है, इनफैक्ट कहीं भी अवेलेबल नहीं है। This is the only podcast मैं दावे से कह सकता हूं जो रुद्राक्ष पे अब तक बना है। आप हर बार रिक्वेस्ट करते हो कि जिन भी गेस्ट को बुलाते हो प्लीज उनकी थोड़ी फीस कम कराओ, थोड़ा सा उनसे इजीली हम कनेक्ट कर पाए, तो कुछ एडॉन टॉक स्पेशल दो, बिकॉज हम एडॉन टॉक स्पेशल जनता है। तो आप सब स्पेशल लोगों के लिए ये Special Coupon code हमने मांगा उनसे कि सर जो लोग भी कनेक्ट कर रहे हैं इस पॉडकास्ट के बाद, जो लोग भी रुद्राक्ष एक्चुअल ऑथेंटिक रुद्राक्ष खरीदना चाहते हैं या फिर रुद्राक्ष के बारे में कोर्सेज करना चाहते हैं और डेप्थ में नॉलेज लेना चाहते हैं, कूपन कोड आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा और डिस्क्रिप्शन में सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। So in this episode of AdornTalks we have Arushan sir, जो एक्सपर्ट है रुद्राक्ष में। ये बहुत टाइम से रुद्राक्ष के बारे में रिसर्च कर रहे हैं, बहुत ज्यादा ट्राइड एंड टेस्टेड है, इन्होंने खुद की बहुत ज्यादा डेप्थ रिसर्च कर रखी है और इस पॉडकास्ट में आपको उनके बारे में सब कुछ पता लग जाएगा। ये एक डेढ़ घंटे का एपिसोड है पर उनके पास सालों का एक्सपीरियंस है, कितने ऑथेंटिक है, कितना ज्यादा मजा मेरे को आया, मेरी टीम को बहुत ज्यादा मजा आया और हमने इनके साथ एक बहुत ज्यादा डेप्थ एपिसोड बनाया जो ये आपके लिए हम लेके आए। So enjoy Arushan sir on AdornTalks Hindi podcast, enjoy AdornTalks Hindi podcast, enjoy yourself. और कल मेरा बर्थडे भी है तो विश कर देना सारे।
Hello sir, welcome to AdornTalks.
नमः शिवाय वरुण।
नमः शिवाय सर। uh, मैं आज के पॉडकास्ट के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और बहुत ज़्यादा करना चाहता था बिकॉज एक सिंगल रीज़न कि मैं रुद्राक्ष के बारे में बहुत कुछ जानना चाहता हूँ और जितना मैं YouTube पे या ऑनलाइन ढूंढने लगता हूँ या तो मेरे को डरा दिया जाता है कि आपको ये नहीं करना, आपको ये नहीं पहनना, इस मुखी को नहीं पहनना चाहिए, ऐसे पहनना चाहिए, और बहुत सारे नॉर्म्स और सारी चीज़ों के साथ आते हैं। और फिर दूसरी चीज़ आती है कि मेरे को कोई क्लैरिटी नहीं मिलती। जैसे कि हमारे को astrology के लिए भी बता दिया जाता है कि ये कहानी है, ये स्टोरीज़ है, सारी चीज़ों का एक बैक स्टोरी मिलती है, पर रुद्राक्ष में हमारे को बैक स्टोरी भी नहीं ढंग से मिल रही है और बहुत मिसलीडिंग है, डराया जा रहा है। आ, और फिर अगर नहीं भी डराया जा रहा तो ढंग से समझाया ही नहीं जा रहा। तो आज के पॉडकास्ट का मेरा मोटिव है, मैं चाहता हूँ आप ऑडियंस को बिल्कुल क्लैरिटी दो।
हम्म हम्म
आ, बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल ऑडियंस भी देख रही है, उनको भी जानना है कि उनको क्रिस्टल्स समझ आते हैं पर रुद्राक्ष नहीं समझ आते।
हम्म जी।
तो आज का एक मोटिव हम ये भी रखेंगे कि हमारे देश की चीज़ और आगे आए और क्लैरिटी मिले।
जी।
तो सबसे पहला सवाल आपसे यही है, सबसे पहले आप एक बार ऑडियंस को बताओ आप क्या क्या करते हैं और उसके बाद I put my questions.
जी नमः शिवाय ऑडियंस, मेरा नाम है अरुषन आरकत्याल, मैं हूं एक रुद्राक्ष एक्सपर्ट और मैं रुद्राक्ष कोर्स कराता हूं और मेरे पास वर्ल्ड की सबसे बड़ी रुद्राक्ष एक्सपर्ट्स की community है जहां पे हम रुद्राक्ष के बारे में बहुत ही ऑथेंटिक नॉलेज प्रोवाइड करते हैं कि रुद्राक्ष की क्वालिटी से लेके रुद्राक्ष क्या काम करता है, इसकी एप्लीकेशंस क्या हैं, डिफरेंट डिफरेंट मुखीज किस लिए पहना जाता है और डिफरेंट मिथ्स और फैक्ट्स जो कवर होते हैं, जो सोसाइटी में चल रहे हैं, उनको अनलीश करते हैं हम इस रुद्राक्ष कोर्स के माध्यम से।
Perfect sir. Rudraksha को जाना ही कैसे, मतलब पूरी हिस्ट्री क्या है, क्या स्टोरी है?
आ, इसके लिए हमें एक स्टोरी मिलती है जो सबसे ज़्यादा ऑथेंटिकेटेड है। इसमें ये लिखा गया है कि रुद्राक्ष की उत्पत्ति भगवान शिव से हुई है, क्योंकि देवताओं के ऊपर जो है बहुत सा जुल्म हुआ।
जी।
त्रिपुरासुर नामक एक राक्षस हुआ करता था जिसने बहुत कहर ढाया, तो वो उसे देखते हुए जो उसका जो वध था सिर्फ एक अघोरा नाम के एक वेपन से होना था, उस शस्त्र से होना था, तो उसके लिए भगवान शिव ने एक हज़ार साल तप किया और उसका वध करने के बाद उनकी खुशी के आंसू जमीन पे गिरे, जिससे रुद्राक्ष के पेड़ का फॉर्मेशन हुआ।
हम्म। जी। अच्छा।
तो ये स्टोरी बहुत ही पॉपुलर है, हमें शास्त्रों में मिलती है अपने।
जी।
तो बहुत ही क्लियरली लिखा है शिव पुराण के अंदर कि ये रुद्राक्ष का पेड़ उन्होंने इसलिए फॉर्म किया ताकि मैनकाइंड को किसी भी तरह का कोई भी एलिमेंट है, कोई भी इशू है, उसे एड्रेस किया जा सके, क्योंकि रुद्राक्ष में हमें हर तरह की समस्या का निदान मिलेगा।
हम्म।
तो ये क्लियरली शिव पुराण के अंदर लिखा है। और ये साइंस मैं आप कह दूं कि पाँच हज़ार साल पुरानी है, हम पाँच हज़ार सालों से रुद्राक्ष को यूज़ कर रहे हैं, बट हमारा दुर्भाग्य है कि काफ़ी लिमिटेड नॉलेज अवेलेबल है इंडिया के अंदर इसके बारे में कि रुद्राक्ष के बारे में रुद्राक्ष नहीं पहनना चाहिए, कोई गृहस्थ जीवन में आया तो उसको रुद्राक्ष नहीं पहनना चाहिए।
ओके। हम्म।
तो बहुत से ऐसे क्वेश्चंस हैं और ये बहुत ही एक डीप सब्जेक्ट है जिसको अभी तक डिस्कस नहीं किया गया है।
किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर।
हम्म।
तो इस तरीके से रुद्राक्ष की उत्पत्ति हुई है। शिव पुराण में ये कहा गया कि रुद्राक्ष जो है त्रिपुरासुर का वध करने के बाद जो है भगवान शिव ने एक हज़ार साल तप किया और इस संसार में जो संहार हो रहा था उसको देखते हुए बहुत ही दुखी हुए, जिससे उनकी आंखों से आंसू गिरे और रुद्राक्ष के पेड़ का फॉर्मेशन हो गया। सो, रुद्रा का मतलब है शिवा, अक्ष माने तो उनकी आंखें, सो, उनकी आंखों से उत्पन्न होने वाला ये एक सीड है।
हम्म। हम्म।
ये एक्चुअली जो है आता है हमारे हिमालय से, ये एक फ्रूट है ऑलिव की फैमिली का।
okay.
ये वही ऑलिव है जिसका जो है ऑलिव ऑयल आपने सुना होगा, but that is a different species.
हाँ।
But साढ़े तीन सौ से ज़्यादा प्रजातियां आती हैं रुद्राक्ष की, जिसमें से 25 से 26 वैरायटी आपको इंडिया के अंदर मिल जाएंगी।
हम्म।
साउथ ईस्ट एशियाज हिमालयाज के ऊपर ये उगता है, एवरग्रीन फॉरेस्ट के अंदर 15 से 2000 मीटर के एल्टीट्यूड में होता है ये पेड़, ठंडे इलाके में।
जी।
और वहाँ से ही जब ये फ्रूट बेरी की तरह दिखता है ग्रीन कलर का, और इसको पील किया जाता है तो अंदर जो कार्प बोलते हैं, आप सीड कह सकते हैं, अंदर की जो गुठली है उसको हमने रुद्राक्ष कहा है।
हम्म।
तो उसका जो अपीयरेंस है एकदम सेम मेल खाता है जो हमारे अठारह शास्त्रों में रुद्राक्ष का जो बखान है उसकी फिजिकल अपीयरेंस के ऊपर।
वाह। जी। ऑनलाइन ही ये सवाल बहुत देखा गया कि लोग बताते हैं कि इतने मुखी रुद्राक्ष होते हैं, इतने मुखी होते हैं, बट पुराण्स में बताया गया है कि चौदह मुखी रुद्राक्ष होते हैं। तो इसके पीछे क्या स्टोरी है, इसको क्या क्लैरिटी दोगे आप?
हालांकि अठारह शास्त्रों में रुद्राक्ष का बखान है, ये मैं पहले बता चुका हूँ।
जी।
एक से अड़तीस मुखी तक भी लिखा हुआ है कि रुद्राक्ष होता है, बट हमने इसको ऑथेंटिकेट किया तो पाया कि एक से सत्ताईस मुखी लिखा है दो शास्त्रों के अंदर, जैसे कात्यायनी तंत्रा के अंदर कहा गया है कि एक से सत्ताईस मुखी होता है, फिर कई शास्त्रों के अंदर एक से इक्कीस मुखी कहा गया है।
okay. हम्म।
बट मेजरली इसके ऊपर दो बुक्स हैं जहां पे आप हम लोग पढ़ सकते हैं, इसका बहुत ही डीप में वर्णन किया गया है, वो है श्रीमद् देवी भागवतम और शिव पुराण।
हम्म। ओके।
वहां पे एक से चौदह मुखी रुद्राक्ष का बखान है, बहुत ही डीपली एक एक मुखी के बारे में लिखा हुआ है वहां पे। और हमने ये भी पाया है कि जैसे ही आप चौदह मुखी से ऊपर जाते हैं, पंद्रह से इक्कीस जाते हैं, तो उनकी अवेलेबिलिटी कम होती रहती है, बट नेचर में वो भी अवेलेबल होते हैं।
हम्म।
और इक्कीस मुखी से सत्ताईस मुखी के अंदर भी हमने रुद्राक्ष देखे हैं, जैसे दस साल पंद्रह साल में एक बार आपको छब्बीस या सत्ताईस मुखी भी देखने को मिलेगा पेड़ के ऊपर से।
हम्म।
तो बिल्कुल एकदम रेजोनेट होता है, क्योंकि हमारे ऋषि मुनि, मैं मानता हूँ कि साइंटिस्ट थे पुराने ज़माने के, तो वो जो चीज़ लिख के गए हैं वो बखूबी एकदम रेजोनेट होती है नेचर के साथ।
जी। आ, अगर मैं बहुत लेमन लैंग्वेज में समझने की कोशिश करूं तो जैसे एक फ्रूट होता है वैसे ही हमें रुद्राक्ष मिल जाता है, बट जैसे हमारे को अगर हम आम से ही कंपेयर करें कि मैंगो सबको पता होगा, तो जैसे आम बहुत इजीली अवेलेबल हो जाता है, बहुत सारे लोगों को मिल जाता है, मिल ही जाता है, ऐसी क्या रुद्राक्ष भी मिल जाता है इतनी आसानी से?
ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने वरुण, कि रुद्राक्ष के अंदर जो है तीन तरीके की वैरायटी आती है।
हम्म।
क्योंकि मैंने बोला कि साउथ ईस्ट एशिया में होता है, ये इंडिया के अंदर पाया जाएगा, साउथ चाइना में पाया जाएगा, उसके बाद नेपाल, मलेशिया, इंडोनेशिया और श्रीलंका में।
जी।
कुछ वैरायटीज़ रुद्राक्ष की ऑस्ट्रेलिया, नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में भी पाई गई हैं, बट मेजरली ये साउथ ईस्ट एशिया में पाया जाने वाला पेड़ है।
ओके।
और मैं बता दूं कि ए क्वालिटी, सबसे उत्तम क्वालिटी का जो रुद्राक्ष है वो नेपाल की धरती पे पाया जाता है। नेपाली रुद्राक्ष को सबसे बेहतरीन क्वालिटी का कहा जाता है क्योंकि उसका साइज जो है सबसे बड़ा होता है। और शिव पुराण में ऐसा कहा गया है कि जितना बड़ा रुद्राक्ष होगा उतनी ही अच्छी एफिकेसी का होगा।
हम्म। एनर्जी होगी,
और मेरु तंत्रा के अंदर भी यही बोला गया है कि शिवलिंग और रुद्राक्ष जितने बड़े होंगे प्रेयर का इफेक्ट उतना अच्छा होगा।
क्योंकि एनर्जीज हाई कंज्यूम करेंगे।
जी हाँ, एनर्जीज हाई होंगी उसके अंदर। और बी क्वालिटी का रुद्राक्ष इंडोनेशिया, जिसको हम जावा बीट भी कहते हैं, जावा वहाँ पे एक आइलैंड का नाम है, जावा बीट कहते हैं। और C quality of rudraksha India and rest of the world आप कह सकते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट तरीके की क्वालिटी आती है। तो ऐसी जैसे बोला आपने बोला कि आम के अंदर डिफरेंट वेराइटीज आती हैं, तो अल्फोंसो आम आता है तो वो सबसे हाईएस्ट क्वालिटी का होता है, उसका दाम भी बहुत ज़्यादा होता है।
हम्म। राइट। हाँ।
तो ऐसे ही यहाँ पे ए और ए प्लस कैटेगरी हमने नेपाली रुद्राक्ष को दी।
हम्म।
और मैं बता दूं कि लोग अक्सर इसमें कई बार धोखा खा जाते हैं कि नेपाली रुद्राक्ष बोल के उनको बोल दिया जाता है कि ये नेपाली रुद्राक्ष है, बट उसमें भी मैं बता दूं कि वहाँ पे एक स्पेसिफिक एरिया है भोजपुर, वहाँ पे एक जगह है जहाँ पे घाटियाँ हैं, अरुण और डिंगला, तो वहाँ का निकला हुआ रुद्राक्ष सबसे ही बेहतरीन क्वालिटी का होता है क्योंकि वो ऊंचे एरियाज हैं, मतलब जो एल्टीट्यूड है वहाँ का रुद्राक्ष जो है वहाँ के पेड़ों से निकला है, जो सबसे अच्छी एफिकेसी का है, बहुत ही ठोस दाना निकलता है वहाँ से, जिसके स्ट्रीक्स मुख जो है बहुत क्लियर मिलेंगे आपको।
हम्म। जी। ओके। जी। ओके। बहुत हाई है।
नहीं तो आप इंडिया और असम, असम और नेपाल के बॉर्डर पे भी रुद्राक्ष को आप देख सकते हैं, उसको भी नेपाली रुद्राक्ष कह दिया जाता है।
हम्म।
तो दोनों में काफ़ी डिफरेंस है।
हम्म।
तो यहीं पे सारा खेल स्टार्ट हो जाता है जब हम क्वालिटी की बात करते हैं, क्योंकि अक्सर लोग कहते हैं कि ये रुद्राक्ष तो इतने का है, किसी और जगह हमने इतने का देखा, हम किसी तीर्थ स्थल पे गए, किसी ज्योतिर्लिंग पे गए तो वहाँ पे रोड साइड सेलर आपको इतने का दे रहा था।
हम्म।
तो इसमें सारा क्वालिटी का खेल रहा है हमेशा से।
हम्म। ओके, तो अगर क्वालिटी की बात कर रहे हैं तो कोई तरीके होते हैं जिससे हम पहचान सके एक नॉर्मल आदमी जो एक पॉडकास्ट देख रहा है, क्या उन जैसे अब कोई हरिद्वार जाता है तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा रुद्राक्ष मिल रहे होते हैं, कहीं भी जाते हैं तो रुद्राक्ष दिख जाते हैं, बट अब क्या वो असली रुद्राक्ष है? जैसे मेरे को बचपन से बहुत फैसिनेट करता था कि लेना है, बट फिर घर वाले बोलते थे कि ये सही नहीं है, ओरिजिनल नहीं है। अब ना उनको पता है ना मुझे पता है, और हम सबको ये लग, डर होता है कि यार ओरिजिनल नहीं है, लेने का क्या फ़ायदा। तो कैसे एक नॉर्मल इंसान जो पॉडकास्ट देख रहा है आज समझ सकता है कि हम कैसे क्वालिटी चेक कर सकते हैं, तो बताइए।
ये ये सबसे बड़ा मिथ मैं यहाँ पे तोड़ दूँ ऑडियंस का कि रुद्राक्ष नकली आते हैं, ये सबसे बड़ा झूठ है। ये मैं बता दूं कि हाँ, कुछ रुद्राक्ष नकली आए जिनकी वजह से बाकी मुखी जो रुद्राक्ष हैं वो जो है बदनाम हो गए इस वजह से, तो लोग इसमें जो है पीछे हट गए और रुद्राक्ष को पहनना उन्होंने बंद कर दिया।
मतलब? जी।
बल्कि मैं बता दूं कि हम लोग जेम्स पहनते हैं, जेम्स बहुत ज़्यादा हमें शौक है जेम्स को पहनने का, हमारी फैमिली में, रिलेटिव्स में आपने किसी ना किसी को जेम पहने हुए देखा होगा, बट रेयरली आप किसी से मिले होंगे जिसने रुद्राक्ष पहना होगा।
हम्म। हम्म।
बल्कि आज जिन्होंने जो है अपना गृहस्थ जीवन त्याग दिया है या तो वो पहने देखा होगा आपने, तो आपने इसको समझ लिया कि ये तो गृहस्थ जीवन की चीज़ नहीं है, तो आप इससे दूर हो गए।
हाँ। हाँ।
तो सबसे पहला पैमाना क्वालिटी का ये है कि आप हमेशा नेपाली रुद्राक्ष खरीदें।
ओके।
और कुछ मुखी रुद्राक्ष मैं आपको बता दे रहा हूं कि जो ना तो कभी नकली आए थे और ना कभी नकली आएंगे, इसमें हमेशा क्वालिटी का ही खेल रहा है।
ओके, बताइए।
तो कुछ मुखी मैं आपको बता देता हूं, तीन से लेके सात मुखी एक ऐसी रेंज है जो कोई भी खरीद सकता है कहीं से भी, जस्ट उसमें क्वालिटी देखने वाली होती है। और क्वालिटी का पैमाना ये है, दो तीन चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ कि पूरा गोल होना चाहिए, क्योंकि शिव पुराण में कहा गया है कि पूरा स्फेरिकल गोल होना चाहिए दाना।
हम्म।
और बेर के दाना, बेर के साइज़ के जितना दाना जो है वो मीडियम क्वालिटी का कहा गया है, आंवले के साइज़ का दाना जो है बेस्ट क्वालिटी का कहा गया है, और चावल या गेहूं के बराबर दाना जो है वो सबसे निम्न कोटि का कहा गया है। तो जितना बड़ा दाना होगा, कहने का मतलब है, यानी कि अगर मैं साइज़ की बात करूं तो ये हमारे रुद्राक्ष जो नेपाली हैं वो स्टार्ट हो जाते हैं पंद्रह एम एम से।
ओके।
तेरह एम एम का भी रुद्राक्ष आपको देखने को मिल जाएगा, बट पंद्रह एम एम से बीस एम एम बहुत सेल करती है दुनिया इसको।
हम्म। ओके।
आपको 70-80% मार्केट में जो प्लाई होते हुए दिखेंगे वो 15 से 20 एम एम के मिलेंगे। जैसे ही आप 20 एम एम से ऊपर जाते हैं दाम बढ़ता है और ऑब्वियसली क्वालिटी भी बढ़ती है और उसका इफेक्ट भी आपको सामने वाले के ऊपर देखने को मिलेगा।
बढ़ जाता है। हम्म।
तो 20 से 25 एम एम के आइडियल रेंज है जो हर कोई इसको खरीद सकता है देख के। और जितना ज़्यादा वेट होगा रुद्राक्ष का उतना ही अच्छी क्वालिटी का होगा। पूरा साफ होना चाहिए, चमकदार दाना होना चाहिए और उसे देख के आपको अट्रैक्शन होनी चाहिए। सबसे बड़ी बात मैं ये बोलता हूँ हमेशा कि अक्सर लोग ये क्वेश्चन पूछते हैं कि सर क्वालिटी कैसे देखें। क्वालिटी वही डिसाइड करेगी जिसको देख के आपको अट्रैक्ट हो गए हैं, चाहे वो किसी का भी मुखी का रुद्राक्ष है, वो आपके लिए हंड्रेड परसेंट काम करेगा अगर उसे देख के आपको छोड़ा नहीं जा रहा
एनर्जी हो। हम्म। ओके। अ, बहुत सारे लोगों को ये भी जानना होगा कि हम मुखी कैसे फिगर आउट करें कि ये कितना मुखी है, वो कैसे होगा?
है। मुखी उसके ऊपर आपको लाइंस दिखेंगी, स्टीक्स चलते हुए बहुत इजीली आप फिगर आउट कर सकते हैं। एक से लेके आप बारह मुखी तक बहुत इजीली काउंट भी कर सकते हैं उसको।
हम्म।
बट जैसे ही आप बारह मुखी के बाद जाते हैं तो लोग अक्सर उसमें गलती कर देते हैं काउंट करने में।
हम्म।
तो और मैं ये भी कहता हूँ कि 90% लोग जो जनता है वो एक से बारह मुखी ही पहनती है, वो इससे ऊपर कभी जाते ही नहीं है क्योंकि दाम यहाँ से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है।
क्या प्राइस रेंज रह, रहती होगी?
आ, हम अगर बात करें तो एक से बारह के बीच तो ये स्टार्ट हो जाएंगे तीन सौ निन्यानवे रुपये से, और बारह मुखी मैक्सिमम आपको मिल जाएगा सात, साढ़े सात हज़ार, आठ हज़ार। मतलब ये जो मैंने आपको साइज़ रेंज बताया, उसके बाद तो कोई लिमिट नहीं है, अगर आप जितना बड़ा साइज़ लेना चाहें वो मिल जाएगा, बट उनको कलेक्टर बीड्स कहा जाता है, बट ऑब्वियसली उनका जो प्राइस है आपको चुकाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म, वो लाखों में भी जाता है?
बिल्कुल लाखों में जाता है। अब आ, हम सोलह मुखी एंड अबव की बात करें तो वो लाखों में आपको मिलेंगे, कोई दो लाख का, ढाई लाख का। इक्कीस मुखी जो बहुत ही रेयर होता है, साल में सिर्फ पंद्रह से बीस दाने अभी मिले हैं पिछले सीजन में इक्कीस मुखी के, तो they can go up to seventy five lakhs, eighty lakhs, तो यहाँ तक भी हमने उनको सेल होता हुआ देखा है।
जी। वाह। वाह। ओके, अब अगर इतना दाम है तो ऑफ कोर्स सी बात है कि इतना अगर कोई दाम चुका रहा है तो सबको रिटर्न भी चाहिए। तो मेरे को ये भी जानना है कि रुद्राक्ष की क्या ऐसी एनर्जीज होती हैं कि जैसे हमने बात की कि दो मुखी, चार मुखी, सोलह मुखी, जितने भी मुखी होते हैं, हमने उनकी बात करी, तो अगर मैं किसी चीज़ के लिए साठ लाख रुपए दे रहा हूँ तो मेरे को उससे रिटर्न में क्या मिल रहा है? तो हर एक मुखी का अगर आप बता सको कि क्या सिग्निफिकेंस है, क्या एनर्जीज है।
हाँ जी बिल्कुल। तो इसके बारे में शास्त्रों में बहुत क्लियर है। शास्त्र शास्त्र ये बोलते हैं कि रुद्राक्ष धारणम च श्रेष्ठम किंचिदपि न विद्यते।
हम्म।
मतलब रुद्राक्ष धारण करने से बड़ा कोई भी कार्य श्रेष्ठ नहीं है इस दुनिया के अंदर। सबसे श्रेष्ठ कार्य रुद्राक्ष को कहा गया है, उसको पहनना सबसे ऑस्पिशियस कहा गया है।
वाह ओके।
तो रुद्राक्ष के बारे में बहुत से श्लोक कहे गए हैं शास्त्रों के शास्त्रों में इसकी महानता के बारे में। तो हम एक से लेके कुछ मुखी जो आपने बोले उनके बारे में बता देता हूँ मैं।
जी।
जैसे एक मुखी को राजा कहा गया है, जितने भी रुद्राक्ष हैं, it is considered to be as the king of all rudrakshas.
हम्म।
तो एक मुखी शिव पुराण में कहा गया है कि एक मुखी में स्वयं मैं हूं, भगवान शिव कहते हैं, जो भी एक मुखी को पहन लेता है उसकी उपाधि मेरे बराबर की हो जाती है।
वाह
मतलब रुद्राक्ष धारणम रुद्रोद्रम भवतेया न संशय, मतलब रुद्राक्ष धारण करने से निसंदेह ही वो रुद्र हो जाता है। Means the person who wear rudraksha is equivalent to Shiva.
वाह
तो उन्होंने जो है अब आ, मेरे स्वरूप मेरे बराबर उपाधि हो जाएगी उसकी, जो भी एक मुखी को पहन लेगा।
हम्म। हम्म।
तो एक मुखी is equivalent to Shiva. The ruling planet is sun, क्योंकि सूर्य जो है सबसे बलशाली हमने बोला है, राजा कहा है प्लैनेट्स के अंदर।
जी।
और एक मुखी की खासियत है कि वो मैनेजमेंट पोजीशंस पे भी जो भी लोग हैं उनके लिए काम आता है।
हम्म।
अगर आप एंटरप्रेन्योर हैं, अगर आप बिजनेस पर्सन हैं, या अपने नीचे लोगों को इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं, किसी पॉलिटिशियंस के लिए बहुत मतलब लोग होते हैं एक मुखी के पीछे, बिजनेस पर्सन बहुत पहनते हैं डोमिनेंस के लिए।
पॉलिटिशियन है।
और आ, किसी का अगर कोई काम नहीं हो रहा है सरकारी महकमे में, कोई काम अटक गया है सरकार में, तो वो भी एक मुखी को पहन ले। और कोई अगर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा है, काफ़ी लोग हैं एस्पिरेंट्स होते हैं सिविल जॉब इसके इसके लिए, सिविल सर्विसेज के लिए, तो वो भी एक मुखी को पहने तो बहुत अच्छा इफेक्ट हमने उसके अंदर देखा है।
जी। हम्म। ओके।
उसके बाद बात करते हैं हम दो मुखी की। दो मुखी अर्धनारेश्वर रूप जो है भगवान शिव का, शिव और शक्ति, मतलब भगवान शिव और पार्वती के मिलन को अर्धनारेश्वर रूप कहा गया, तो उसको जो है रिप्रेजेंट करता है।
जी। हम्म।
इसका जो रूलिंग प्लेनेट है वो है चंद्र यानी कि मून।
हम्म।
तो यानी कि मून हमारे मनस पे जो है इफेक्ट डालता है, तो जितने भी आपके मूड स्विंग्स है उसको जो है काउंटर करता है दो मुखी।
हाँ।
हस्बैंड वाइफ रिलेशनशिप्स या किसी भी दो लोग जो आपस में हार्मनी को मेंटेन करना चाहते हैं, कोई भी दो लोग मधुर संबंधों के लिए, इवन की सास बहू, दो भाई और बाप बेटा, जो रिलेशनशिप्स के लिए स्पेसिफिकली दो मुखी को जाना जाता है।
जी। रिलेशनशिप्स बेसिकली। ओके।
तीन मुखी की बात करते हैं। तीन मुखी मंगल को डिनोट किया गया है और इसके जो देव हैं वो हैं अग्निदेव।
जी। ओके।
तो ऐसा कहा जाता है कि तीन मुखी पहनने से जितने भी पाप हैं, क्योंकि अग्नि सब कुछ जला के भस्म कर देती है, तो वैसे ही जितने भी किए हुए पाप हैं, पिछले जन्मों के जो कार्मिक डेट्स हैं, कार्मिक सिंस हैं, हम लेके कैरी फॉरवर्ड होते हैं तभी ह्यूमन लाइफ मिलती है, तो उसको भी जो है भस्म कर देता है।
हम्म। जी।
तो जो भी चीज़ है उसको भस्म कर देगा, आपकी बुराइयों को जो है भस्म कर देगा और आपको हाँ बिल्कुल न्यूट्रलाइज कर देगा।
न्यूट्रल कर देगा।
और आपको एनर्जी के लिए पहना जाता है तीन मुखी rudraksh, means fire means energy. तो काफ़ी लोग कहते हैं सर कि वेट लूज करने के लिए कौन सा रुद्राक्ष है, ऐसा तो कोई रुद्राक्ष नहीं है, बट मोटिवेशन के लिए आप तीन मुखी को पहन सकते हैं।
हम्म।
मैंने तीन मुखी बहुत अच्छे रिजल्ट देखे, इंक्लूडिंग मी, कि जब मैंने तीन मुखी पहना तो मुझे हफ्ते से दस दिन के अंदर मुझे ट्रेनर मिल गया। मैं काफ़ी टाइम से वर्कआउट करना चाह रहा था।
हाँ।
तो तीन मुखी के बहुत अच्छे इफेक्ट देखे हैं।
हम्म।
और तीन मुखी उनके लिए भी अच्छा है जिनकी प्रॉपर्टी नहीं बन रही है, क्योंकि मंगल माने तो आपकी धरती, और प्रॉपर्टी अगर कोई डिस्प्यूट भी है तब भी तीन मुखी आपको पहन लेना चाहिए।
वाओ।
चार मुखी की बात करते हैं तो चार मुखी के चार आपको वहाँ पे मुख मिल जाएंगे उसके अंदर, तो उनका मतलब है ब्रह्मा जी के चार सिर।
हम्म।
तो ब्रह्मा जी जहाँ है वहाँ सरस्वती जी का बिल्कुल नाम लिया जाएगा। तो सरस्वती जी का क्या देती हैं? नॉलेज।
जी।
तो नॉलेज, क्रिएटिविटी एंड इंटेलिजेंस के लिए चार मुखी पहना जाता है। तो जो भी लोग पब्लिक स्पीकर हैं, स्टूडेंट्स के लिए तो वरदान है चार मुखी।
हम्म।
मैं बता दूं ऑडियंस को कि दो दाने अगर चार मुखी को पहना दें और एक दाना छह मुखी पहना दें अपने बच्चे को, आप जो भी स्कूल गोइंग है, मतलब बच्चा अगर थोड़ा समझदार हो जाए, पाँच छः साल का हो जाए, तब आप उसको पहना दें और आप देखेंगे कि उनकी कंसंट्रेशन में बहुत अच्छा इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा चार मुखी से।
हम्म। जी।
तो चार मुखी इंटेलिजेंस और क्रिएटिविटी को बढ़ाता है, आपकी ओरेटरी पावर को बढ़ाता है, क्योंकि जो इसका जो रूलिंग प्लेनेट है वो है बुध।
जी।
बुध माने तो बुद्धि, तो फिर से आपके माइंड को जो है शार्प करता है। तो बहुत ही अमेजिंग रुद्राक्ष मैं कहता हूँ, चार मुखी हर किसी को पहन लेना चाहिए, क्योंकि जो है स्पेशली बोलने का काम ज़्यादा होता है, मार्केटिंग के लोग बोल नहीं पाते हैं, सेल्स के लोग बोल नहीं पाते हैं, कुछ लोग बहुत अच्छा प्रोडक्ट होता है उनका, तो उनको चार मुखी पहनने के लिए रिकमेंड होता है।
हम्म। हम्म। ओके।
उसके बाद बात करते हैं पांच मुखी।
हम्म।
पांच मुखी जो है it's called as the master bead. Master bead इसलिए कहा मैंने क्योंकि पांच मुखी एक ऐसा दाना है जो नेचर में सबसे ज्यादा होता है। पेड़ से ऊपर से निकलने वाला सत्तर प्रतिशत रुद्राक्ष, पैंसठ से सत्तर पांच मुखी मिलेगा आपको। जैसे कई लोग क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि सर ये असली है या नकली है।
ओके। हाँ।
पांच मुखी ऐसा रुद्राक्ष है, ये तो ना कभी नकली था ना कभी आएगा, क्वांटिटी बहुत ज़्यादा।
नकली बनेगा ही नहीं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा है, क्वांटिटी ज़्यादा है। हम्म।
इंडोनेशिया ले लें चाहे आप नेपाली ले लें, तो पांच मुखी जो है मास्टर बीड इसलिए कहते हैं कहीं भी जाके फिट हो जाता है वो।
ओके।
शिव पुराण में कहा गया है जो भी पांच मुखी को पहन लेगा उसकी अकाल मृत्यु जो है नहीं होगी। तो मतलब अगर कोई डेथ बेड के ऊपर है या एक्सीडेंशियल डेथ को जो है अवॉइड करने के लिए पांच मुखी को पहना जाता है। और पांच मुखी का जो रूलिंग प्लेनेट है वो है jupiter, बृहस्पति।
हम्म।
तो बृहस्पति सबसे बड़ा प्लेनेट है, which denotes motivation, prosperity, internal happiness और 360 degree area of of your life. तो कोई भी आपको समस्या है, अगर आप फर्स्ट टाइमर हैं तो आप पांच मुखी रुद्राक्ष को बिना किसी डेट ऑफ बर्थ को देखे हुए आप धारण कर सकते हैं।
हम्म।
तो ये मैं एक टिप भी दे देता हूँ ऑडियंस को। काफ़ी लोग पूछते हैं सर फर्स्ट टाइम है कौन सा पहने, ये डेट ऑफ बर्थ है, फलानी है, ये राशि है, कुछ नहीं देखना आपने, जस्ट पांच मुखी को आप पहन सकते हैं और बहुत ही अच्छा काम करेगा ये।
हाँ। जी।
उसके बाद बात करते हैं हम छह मुखी रुद्राक्ष की। छह मुखी रुद्राक्ष डिनोट किया गया है शिवपुत्र कार्तिकेय को, और उनके जो रूलिंग प्लेनेट हैं वो है वीनस, शुक्र।
ओके। जी।
तो ये वही है, शुक्र जो है प्लेनेट है लग्जरी का, रोमांस का, रिलेशनशिप बिल्डिंग का। तो अगर ये उन लोगों के लिए अच्छा है जो पब्लिक लाइफ के अंदर है, जैसे पॉलिटिशियंस हैं, एक्टर्स हैं, शुक्र के प्रोफेशन से रिलेटेड कोई काम अगर आप करते हैं, होटल, हॉस्पिटैलिटी, परफ्यूम, ज्वेलरी, तो उस क्षेत्र में जो है बहुत बढ़िया काम करेगा छह मुखी।
हम्म। हम्म।
छह मुखी आपके पर्सनल रिलेशनशिप्स को भी जो है हील करेगा, स्पेशली मेल्स के। तो जो भी मेल्स हैं, मैरिटल लाइफ में टर्बुलेंस है या शादी नहीं हो रही है, तो छह मुखी रुद्राक्ष आंख बंद करके धारण कर लें।
ओके।
और चार, पांच और छह सबसे सस्ते रुद्राक्ष हैं, ये तीनों एक ही दाम के रहते हैं लगभग।
हम्म।
तो छह मुखी रुद्राक्ष के अगर आप तीन दाने पहन लेते हैं,
कितने रेट के रहेंगे?
ये स्टार्ट हो जाएंगे three ninety nine, two ninety nine, हाँ बहुत ही रीजनेबल प्राइस है।
okay, reasonable है।
अगर आप इसके तीन दाने पहन लेते हैं तो आपको छह मुखी के बहुत अच्छी जल्दी विजिबल इफेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे।
हम्म।
बात करते हैं सात मुखी रुद्राक्ष की। उससे पहले मैं बता दूं, सात मुखी रुद्राक्ष मेरी तरफ से सबसे ज्यादा हाईली रिकमेंडेड रुद्राक्ष है, क्योंकि सात मुखी रुद्राक्ष हमारे शास्त्रों में बार बार इसका बखान आता है, किसी ना किसी रीजन से बार बार इसका बखान आता है।
ओके। हाँ।
और सारे जितने भी त्रिदेव हैं, यानी कि ब्रह्मा, विष्णु, शिवा, इन तीनों जो हैं इसको रूल करते हैं अलग अलग शास्त्रों के हिसाब से।
जी।
जैसे पद्म पुराण में कहा गया कि विष्णु जी के सात सर्प जो हैं इसके सात मुखों के अंदर रहते हैं, और रुद्राक्ष तो भगवान शिव का स्वरूप है ही।
हम्म। जी।
और जहां और लक्ष्मी जी ने बोला जहां जहां विष्णु जाएंगे लक्ष्मी उनके साथ रहेंगी। तो ये पैसे के लिए, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए जाना जाता है ये जो बीड है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगला रीजन इसका ये है रिकमेंडेशन का, क्योंकि इसका जो रूलिंग प्लेनेट है वो है शनिदेव।
जी।
तो शनिदेव हैं, शनि का नाम लेते ही लोग अक्सर डर जाते हैं, क्योंकि वो हैं मनी पावर और पोजीशन और आपके कर्मों का लेखा जोखा जो है आपको देते हैं।
हाँ। हम्म।
तो हर किसी की आप डेट ऑफ बर्थ अगर देखें, अगर आप कुंडली खोलें या फिर न्यूमरोलॉजिकल हॉरोस्कोप उसका देखें, तो शनि कहीं ना कहीं आपको मैलेफिक मिलेगा। ये हर किसी के साथ प्रॉब्लम है।
जी।
लोग कहते हैं मेरी शनि की दशा स्टार्ट हो गई तो मैं डाउन हो गया, मेरे काम होने बंद हो गए। तो इस सात मुखी हर किसी को पहन लेना चाहिए बाय डिफॉल्ट।
हम्म।
तो सात मुखी बहुत ही अमेजिंग बीड है आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए। पैसा कहीं रुक गया है आपका, या पैसे का फ्लो अगर आप बढ़ाना चाहते हैं लाइफ के अंदर, तो आपको सात मुखी को धारण कर लेना चाहिए। इसके बारे में कहा गया है, इसको अनंता कहा गया है इस दाने को। अनंता मतलब ब्रह्मा जी को डिनोट किया गया है ब्रह्म पुराण में।
हम्म।
तो अनंता मतलब कि इनफाइनाइट पावर, जो भी इसको पहन लेगा उसको अनेक शक्तियां जो हैं देवी देवता प्रदान कर देंगे। सात मुखी के बारे में कहा गया।
हम्म। Got it.
इसके बाद बात करते हैं, हाँ
अब अभी रुको सर, क्योंकि बहुत ज़्यादा इतना तेज़ी से नहीं, बहुत सारे सवाल मेरे अंदर आ गए हैं और ऑडियंस के भी परफेक्टली आएंगे इतने सारे सवाल।
हाँ हाँ बिल्कुल, हम्म
सो, पहला सवाल तो यही है कि अब इतनी सारी परेशानियाँ और हर एक इंसान को इतनी सारी परेशानियाँ होंगी, तो क्या हम हर एक मुखी का रुद्राक्ष भी पहन सकते हैं या कंबाइंड करके भी पहन सकते हैं? कुछ ऐसा तो नहीं होता कि एक ही मुखी का पहनना चाहिए?
आ, इसके बारे में बहुत ही साफ साफ उल्लेख है हमारे शिव पुराण में भी और हमारे भागवतम में भी।
हम्म।
शिव पुराण में कहा गया है कि जो भी एक से चौदह मुखी को पहन लेता है वो शैवत्व हो जाता है, शिव में लीन हो जाता है या उसकी उपाधि शिव जैसी हो जाती है।
ओके।
और वहां पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है, भगवान शिव ने बोला है कि एक से चौदह मुखी सभी को पहन लेने चाहिए।
ओके।
तो एक से चौदह मुखी आप जो है पहन सकते हैं, there is no issue at all.
Like पूरी माला बना के।
हाँ, पूरी माला जिसको समृद्धि माला मैं कहता हूँ। और ऐसा नहीं है कि आप एक से चौदह मुखी एक ही बारी में पहन ले।
हम्म।
ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले पाँच मुखी से सपोज उन्होंने स्टार्ट किया, पाँच छः या सात मुखी से स्टार्ट किया उन्होंने, तो धीरे धीरे दाने जो है उसमें बढ़ाते चलते हैं वो, क्योंकि हर किसी का इतना बजट भी नहीं रहता है और एक बारी में हर कोई स्केप्टिकल होता है फर्स्ट टाइम पे पहनने में कि एकदम से पूरी माला मैं पहन लूँ, रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा।
ओके। जी। कि क्या रिजल्ट आ रहा है। हाँ।
तो लोग क्या करते हैं, पहले तीन दाने पहनते हैं, फिर उसके बाद धीरे धीरे करके जैसे जैसे रिजल्ट आता है तीन महीने छः महीने में वो अपनी माला जो है अपग्रेड करते चलते हैं जब तक कि चौदह मुखी तक कंप्लीट नहीं हो जाती है।
मतलब कि पहन सकते हैं, कुछ कॉम्प्लेक्स नहीं होता।
There is no issue at all. कहीं पे कुछ नहीं लिखा है कि ये मुखी के साथ ये नहीं पहनना चाहिए या एक से चौदह मुखी एक साथ नहीं पहन सकते।
हम्म।
बट Rudraksha की एनर्जीज बहुत हाई होती है, मैं आपको बता दूं। इसमें डायनामिक पोलैरिटी होती है, लैब के अंदर जब इसको टेस्ट किया गया है, और इससे जो है आपकी बॉडी के इम्पल्सेस जो हैं ट्रिगर होते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर जो हैं इसमें ट्रिगर होते हैं जब आप रुद्राक्ष को पहनते हैं।
हम्म। वाह।
तो या तो आप पहले से ही आपके बॉडी के चक्राज अलाइन है, बॉडी के चक्राज आपके तब अलाइन होंगे जब आप किसी साधना आप करते होंगे, मेडिटेशन आप रेगुलरली करते हैं, आप एक जो है ज़्यादा उसके अंदर नहीं है, नॉन वेज लिख कर नहीं लेते आप, क्योंकि इससे जो है आपकी ऑरा जो है डाउन होता है आपका, तो आप उस एनर्जी को उतने अच्छे से ले नहीं पाओगे।
हाँ। हाँ। ओके। हम्म।
तो आपको धीरे धीरे जो है रुद्राक्ष को बढ़ाना चाहिए। बट अगर किसी ने रुद्राक्ष पहले से पहने हुए हैं, अगर वो चाहता है कि उसने उस एनर्जी को एक्सपीरियंस कर लिया है, तो वो बेशक एक से चौदह मुखी जो है बाकी जितने भी रुद्राक्ष हैं उसमें अपनी माला में ऐड कर सकता है।
वाह, इतने सारे सवाल आते हैं बट आप जब बोलते हो तो क्लियर भी होते रहते हैं साथ साथ।
जी।
आई होप ऑडियंस को भी सेम जैसे मेरे को फील हो रहा हो रहा हो। uh, जैसे अब ये तो क्लियर हो गया कि हम या तो सिंगल जो भी हमारी परेशानी है उसके हिसाब से एक मुखी, दो मुखी, panch mukhi पहन सकते हैं, और अगर परेशानी नहीं है तो हम एक डिवाइन पावर को फील करने के लिए भी पहन सकते हैं। जैसे कि मेरी लाइफ बहुत हैपनिंग है, सब कुछ सही चल रहा है, कुछ वो नहीं है, बट मैं शिव जी से कनेक्ट करना चाहता हूँ, तो फिर मेरे को कौन सा मुखी पहनना चाहिए?
हम्म हम्म। मैं तो यही कहूँगा कि आप panch mukhi से स्टार्टिंग करें।
जी।
लैब में इसके अंदर 1980s में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में डॉक्टर एस पी गुप्ता थे, उन्होंने इसके ऊपर स्टडीज़ कंडक्ट करी 1982 से 85 के बीच।
ओके।
तो वहाँ पे उन्होंने पाया कि जब panch mukhi पहनाया तो सेरोटोनिन के लेवल्स ब्लड में बढ़ गए।
ओके।
Serotonin is type of a neurotransmitter जो इंड्यूस करता है आपके लिए, जब आपके ब्लड में होता है तो वो इंड्यूस करता है कॉन्फिडेंस, हैप्पीनेस और जो है मेंटल पीस, तो एक कामनेस।
हाँ। spirituality की तरफ भी अब है।
हाँ, तो वो लेवल्स हमने देखे तो panch mukhi से थोड़े लो थे सेरोटोनिन लेवल्स, इंड्यूस हुए बट कम मात्रा में हुए। जैसे ही उन्होंने एक से बारह मुखी पे टेस्ट किया तो वो लेवल्स काफ़ी एलिवेट हो गए।
हम्म।
तो आप panch mukhi से स्टार्ट कर सकते हैं, फिर आप बारह मुखी पहन सकते हैं और एक मुखी पहन सकते हैं।
तो मैं ये भी बता दूं आपके माध्यम से, जितने भी डबल डिजिट के मुखी हैं, जैसे कि दस मुखी and above, ten, eleven, twelve, they are more powerful than the single digit.
हाँ। hmm.
ये मैंने अपनी रिसर्च में पाया।
ओके।
तो क्योंकि वो थोड़े से महंगे भी होते हैं, बजटेड नहीं होते हैं जितने की बाकी रुद्राक्षा, तो आप डिसाइड कर सकते हैं कि अगर आपके बजट में आ रहे हैं तो you can start with ten मुखी, इलेवन मुखी और ट्वेल्व मुखी।
हम्म, ओके, परफेक्ट। अभी उनके बारे में भी जानेंगे कि उनकी क्या पावर्स हैं। आ, अच्छा, रुद्राक्ष पहनने के कुछ नियम भी होते हैं, जैसे ऑनलाइन मैं देख रहा था तो वो बोल रहे थे कि आपको मांस मच्छी और ये सब अल्कोहल नहीं खाना चाहिए, नॉनवेज नहीं खाना चाहिए, फीमेल नहीं पहन सकती, इतनी सारी चीज़ें आती हैं, तो क्या नॉर्म्स क्या हैं?
हम्म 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 हम्म। देखिए, बड़ा ही सिंपल, हमारे जो शास्त्र थे ना, मैं बोलता हूँ कि ये जो सब मिथ फैलाए गए ये आए कहाँ से, पहले हम इसके बारे में बात कर लेते हैं।
हम्म। जी।
और ये बड़ा ही दुर्भाग्य है हमारा कि जो एक भारतीय संस्कृति से निकला हुआ जो है हमारा, और उसके बारे में बहुत हम अज्ञान है आज भी, और बल्कि बाहर के लोग इसके ऊपर पेटेंट फाइल कर लिया उन्होंने, रुद्राक्ष के इफेक्ट बॉडी पे डाल के उन्होंने, डॉक्टर डेविड ली थे, नाइनटीन नाइन्टीज़ में उन्होंने एक स्टडी कंडक्ट करी, रुद्राक्ष जो है कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेज में हील करने में काम आता है, तो उनका पेटेंट है इसके ऊपर।
हम्म। वाह,
और हम अब तक इसी मिथ में हम घूम रहे हैं कि रुद्राक्ष फीमेल्स को नहीं पहनना चाहिए।
ये अंधविश्वास है।
तो ये मिथ पहले आया कहाँ से, पहले इसके बारे में बात करेंगे, फिर इस मिथ को हम क्लियर करेंगे कि ये मिथ एक्चुअली में आया क्योंकि मैंने क्या बोला कि नेपाल रुद्राक्ष बहुत ही लिमिटेड है क्वांटिटी में, वो वर्ल्ड का 25% है प्रोडक्शन का।
जी। हाँ।
तो हमारे जो पूर्वज थे, आप कह लें जी, कुछ लोग ऐसे थे कि जिन्होंने देखा कि इसकी पावर को एक्सपीरियंस किया और वो जानते थे कि ये इसको पहनने से कोई भी जो है अपने लक को एलिवेट कर सकता है और असंभव भी संभव हो जाता है, क्योंकि पद्म पुराण में, स्कंद पुराण में बड़े ही क्लियरली लिखा है कि रंग से राजा बन जाता है जो भी रुद्राक्ष को धारण करता है।
हम्म। हम्म। वाह।
तो उन्होंने इसके बारे में मिथ फैलाए, स्टार्ट किया उन्होंने कि जो फीमेल है वो इसको नहीं पहनेगी, तो 50% पॉपुलेशन अपने आप कट हो गई। उसके बाद उन्होंने और उसके अंदर डीप डाइव चले गए वो कि जो नॉनवेज लिखकर है जो लेते हैं वो इसको नहीं पहने।
हम्म।
उसके बाद उन्होंने फिर बोल दिया इसके अंदर जो गृहस्थ जीवन में रहते हैं वो ना लें, सिर्फ बुजुर्ग जो हैं वो ले जो 50 साल से ऊपर के हैं।
हम्म।
बल्कि इसका बहुत ही क्लियरली बखान आता है हमारे विद्वेश्वर संहिता शिव पुराण के अंदर, जहाँ पे एक श्लोक के माध्यम से कहा गया है, सर्व शर्मा नाम वर्णा नाम स्त्री शूद्रा नाम शिवाज्ञा धारा सदैव रुद्राक्षा यति नाम प्रवेने ही।
हम्म।
अर्थात सभी कम्युनिटीज को, स्त्री वर्ड देखिए इसके अंदर आ गया, इंक्लूडिंग फीमेल्स, सभी लोगों को रुद्राक्ष को धारण कर लेना चाहिए।
हम्म।
वहां पे इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, वहां पे ये नहीं बताया गया कि किसको पहनना चाहिए और किसको नहीं। और ये बड़ी लॉजिकल सी बात है।
हम्म।
अगर आप देखें कि एक पेड़ है, अगर मैं आपको बोलूं आम की बात करें कि आम सिर्फ मेल्स कंज्यूम करेंगे, फीमेल्स नहीं करेंगे, तो ऐसा तो कोई लॉजिक नहीं बनता है, क्योंकि जो चीज़ नेचर के अंदर है, जो फ्रूट लगाए नेचर ने हमें दिए, तो वो सबके लिए बाय डिफॉल्ट अवेलेबल है, चाहे वो किसी भी रिलीजन का हो, किसी भी कम्युनिटी का हो, किसी कास्ट का हो, किसी भी जेंडर का हो।
जी। हाँ। लॉजिक ही नहीं है।
तो यहाँ से ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि किसी भी
हम्म।
जेंडर जो है इसको पहन सकते हैं। दूसरा, जब आप शास्त्र पढ़ेंगे तो उसमें बहुत से दानव ऐसे मिलेंगे, राक्षसियां मिलेंगी जो जिन्होंने रुद्राक्ष पहना हुआ है,
<laughs> ओके।
और इवन की पेट्स ने भी रुद्राक्ष पहना हुआ है।
हाँ।
आपको एक स्टोरी का वहाँ पे बखान मिलता है कि वहाँ पे एक राक्षसी के कुत्ते ने जो है रुद्राक्ष को पहना हुआ है।
ओके।
और हमें स्कंद पुराण में भी ये मिलता है कि अगर गधा या कुत्ता भी रुद्राक्ष को पहन के मरता है तो वो भी रुद्र स्वरूप कहलाता है। तो देखिए कितनी बड़ी बात बोली गई है स्कंद पुराण में कि कुत्ते को भी भगवान शिव के बराबर बोल दिया गया।
हम्म। हम्म।
तो अगर इंसान इसको पहन ले तो उसका तो क्या ही कहना, तो अगर इंसान इसको पहन लेता है तो उसके तो फायदे गिने ही नहीं जा सकते।
हम्म।
तो पद्म पुराण में भी भगवान शिव कार्तिकेय को कहते हैं कि अगर बिना मंत्र उच्चारण के भी रुद्राक्ष को कोई पहन लेता है तो उसके इतने फायदे हैं कि मैं बतला नहीं सकता, बट अगर मंत्र उच्चारण के बाद इसको पहन लिया जाए तो मैं अगले एक हज़ार साल लूंगा इसके फायदों को बतलाने के लिए।
वाह।
तो कितनी डिवाइन चीज़ है। दूसरे क्वेश्चन पे आपके आता हूँ कि नॉनवेज और लिकर। तो देखिए मैं साफ साफ आपको बता दूं कि नॉनवेज और लिकर हमारे जो शास्त्र हैं उसको कंज्यूम करने के लिए अलाउ नहीं करते। बट इसमें भागवतम पे मैं जाता हूँ दोबारा, book number three chapter number six के ऊपर, जहाँ पे एक श्लोक के माध्यम से कहा गया है कि जो भी मांस मदिरा का सेवन करता है या जो भी अनंत्यों का संग करता है, मतलब बुरी आदतें हैं उसको बहुत सारी, वो भी अगर रुद्राक्ष को पहन लेता है तो उसके भी पाप जो हैं मिट जाते हैं।
जी। हम्म हम्म।
ये बहुत ही क्लियरली वहाँ पे लिखा हुआ है।
हम्म।
बट उसके बाद जो हमारे शिव पुराण है उसके बाद लिखा गया और वो रीराइट किया गया है काफ़ी बार। और शिव पुराण में ये लिखा है कि इसको पहनने के बाद मांस मदिरा और ये सब का कंजम्पशन नहीं करना चाहिए, अनियन और गार्लिक का।
हम्म।
बट जो हमारे रिसर्चर्स हैं जो वेदों और पुराणों का ज्ञान रखते हैं, तो वो कहते हैं कि भागवतम इज़ मोर ऑथेंटिक, क्योंकि उसकी जो बातें हैं मोर ऑथेंटिक हैं, क्योंकि उनको पता था कि कलयुग में इन सब चीज़ों का सेवन होगा, क्योंकि जो ह्यूमन स्पीशीज़ है वो वैसे ही इवॉल्व हुई है, जब खाने को नहीं था तो वो शिकार करके ही मांस का ग्रहण करते थे।
ओके। हम्म।
तो बट मैं आपको बता दूं, इसको पहनने के बाद आपका इंक्लिनेशन उसकी तरफ कम हो जाएगा, नॉनवेज और लिकर की तरफ।
क्योंकि एनर्जीज आपकी बॉडी की।
मैं आपको गारंटेड हंड्रेड परसेंट कह, कह सकता हूँ, अगर आप इसको सेवन करते रहते हैं, क्योंकि मैंने बोला कि आपके ऑरा को डाउन करता है, आपके चक्रास को मिसअलाइन करता है जब आप ये सब चीज़ें लेते हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें तामसिक भोजन में आती हैं।
हाँ। हम्म।
तो इसका इफेक्ट एक तो कम होगा आपके ऊपर अगर आप नॉनवेज को लेते रहते हैं इसको पहनते हुए, प्लस ये थोड़ा टाइम लेगा उसको इफेक्ट को दिखाने में। बट मैं ये बहुत ही श्योरिटी से कहता हूँ, मेरे पास बहुत लोगों की टेस्टिमनीज है इंक्लूडिंग मी, क्योंकि मैं भी नॉनवेज बड़ा ही हार्डकोर नॉनवेज था, बट जब से मैंने रुद्राक्ष पहना है, आज पाँच साल हो गए हैं, तो उसके बाद मैंने मतलब देखने के बाद भी मुझे इंक्लिनेशन नहीं होता कि यार इसको टेस्ट कर लूँ, बिल्कुल भी आप उसकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होंगे।
जी। अट्रैक्टिव नहीं लगता वो।
और ये सब रुद्राक्ष का जो कमाल है।
वाह। ओके, सो आपने कौन कौन से मुखी पहने हुए हैं?
देखिए मैंने भी जब पहली बार पहने तो मैंने पाँच छः सात मुखी से स्टार्ट किए, उसके बाद धीरे धीरे करते करते मैंने आज सोलह मुखी तक पहने हुए हैं।
जी। हम्म।
और जो है आगे मेरी जर्नी है कि मैं इसको इक्कीस मुखी तक लेके जाऊं, बट भोलेनाथ की कृपा रहेगी तो हम सत्ताईस मुखी तक भी पहनेंगे।
वाह। ओके।
जी।
कि अब जैसे कि हमने बहुत कुछ जाना, पर पहनते कैसे हैं? लाइक गले में पहनना चाहिए, हाथ में पहनना चाहिए या कैसे?
हाँ हाँ बिल्कुल।
घर में तिजोरी में रखें, मंदिर में रखें?
जी। जी आ, सबसे पहले तो मैं बता दूं कि रुद्राक्ष आपके लिए प्रोड्यूस हुआ है, मतलब ह्यूमंस के लिए, मैनकाइंड के लिए है। तो जैसे लोग कहते हैं कि हमने इसको मंदिर में रख दिया, भगवान के आगे रख दिया, तो मतलब भोलेनाथ ने प्रोड्यूस किया है तो वो उनके लिए नहीं है, वो आपके लिए।
जी। हम्म। हाँ।
वो एज अ आप रिगार्ड उनके आगे रख सकते हैं, बट ये आपके पहनने के लिए। तो जब रुद्राक्ष आपके पास आ गया, भागवतम में बहुत ही क्लियरली स्टेट किया गया है एक श्लोक के माध्यम से कि जन्मों जन्मों का पुण्य जिसने किया है उसको जो है रुद्राक्ष पहनने का सौभाग्य प्राप्त होता है।
हम्म।
One gets it only by destiny.
हम्म।
तो हर किसी को नहीं है ये सौभाग्य प्राप्त। मतलब अब ये पॉडकास्ट काफी लोग देख रहे हैं, वीडियोस देख रहे हैं, कुछ लोग इग्नोर कर देंगे जस्ट, कुछ लोग जो है एक्शन लेंगे कि यार उनकी जिज्ञासा बढ़ेगी और रुद्राक्ष उनके तक पहुंचेगा।
ओके। जी।
That is written in their destiny, कि आपकी डेस्टिनी में लिखा है तो आप किसी चीज से ट्रिगर होकर उस चीज को पहनेंगे और वो आपके पुराने जन्मों का कुछ ना कुछ पुण्य प्राप्त है जिसकी वजह से रुद्राक्ष आपके पास आया है।
हम्म। हम्म।
दूसरा आपने बोला कि गले में पहनना चाहिए, हाथ में पहनना चाहिए। मैंने ये देखा है कि जितने भी हमारे हिंदुस्तान में जितने भी सेलर्स हैं उन्होंने रुद्राक्ष को आज तक बिजनेस कमोडिटी की तरह लिया है, उनको शास्त्रों से कोई लेना देना नहीं है।
हम्म।
आ, मैंने भी जब रुद्राक्ष की मैं ट्रेड में आया, रुद्राक्ष खरीदने लगा, तो वो लोग क्लेम करते हैं हम तीसरी पीढ़ी हैं रुद्राक्ष की, बट उनको उन्होंने आज तक कभी भी शिव पुराण को नहीं पढ़ा, जो बहुत ही बेसिक रेडिली अवेलेबल डॉक्यूमेंट है मार्केट में, बुक आप कहीं से भी परचेज करके उसको पढ़ सकते हैं, उन्होंने उसी को नहीं पढ़ा है और उसमें भी पूरी नहीं पढ़ने की जरूरत है, आपको विद्वेश्वरा संहिता पढ़नी है उसके अंदर।
जी। हम्म। वो ट्रेडिंग कर रहे हैं, business है उनका।
हाँ, वो just they are doing trading और वो अपनी तरीके से रुद्राक्ष को बना रहे हैं। तो that is मतलब बना रहे हैं कि मतलब माला को बना रहे हैं, माला अपने तरीके से उसको फॉर्मेशन कर रहे हैं उसकी।
okay. बना रहे हैं ऐसे? अच्छा। हाँ हाँ, गॉट it.
तो हमारे भागवतम में और अक्षमालिका उपनिषद में बड़ा ही क्लियरली स्टेट है कि एक स्पेसिफिक फॉर्मेशन से ही मुखी जो है कि उसकी माला जो है बननी चाहिए, यानी कि head to head tail to tail formation वहां पे कही गई है, हेड और टेल उसके लिए, हाँ हाँ वहां पे उसमें लिखा गया है।
हम्म। ब्रीफ में लिखा हुआ है।
और कौन से मेटल में पहननी चाहिए, वहां पे अक्षमालिका उपनिषद में कहा गया है कि इसको गोल्ड में, सिल्वर में, मूंगे के साथ पहन सकते हैं, क्रिस्टल के साथ, स्फटिक के साथ पहना जा सकता है, तांबे के साथ पहना जा सकता है, पर्ल के साथ पहना जा सकता है। तो वहाँ पे अलग अलग चीज़ें उसमें दी गई हैं।
हम्म।
भागवतम में भी कहा गया है कि जो 108 दाने पहन लेता है वो जो है मोक्ष की उसको प्राप्ति हो जाती है और it is like to get success in all walks of life.
ओके।
तो नाइन के मल्टीपल में आप पहन सकते हैं अगर 108 नहीं पहने, बिकॉज 108 जो है बहुत ही एक देवीय नंबर कहा गया है हमारे शास्त्रों में।
हम्म।
जैसे हमारे उपनिषद भी 108 हैं, भगवान शिव और विष्णु के नाम 1008 हैं।
जी। हम्म।
तो सारी चीज़ें नौ पे जाके ऐड हो जाती हैं हमारे शास्त्रों में। तो नौ के मल्टीपल में जब आप पहनते हैं रुद्राक्ष को तो बहुत अच्छे इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे। Head to head, tail to tail formation के साथ आप पहन सकते हैं।
हम्म।
मल्टीपल रुद्राक्षा सेम मुखी के आप पहन सकते हैं, इसमें कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप एक दाना पहनना है या आपने तीन दाने पहनने हैं।
हम्म।
जिस तरह की आपकी प्रॉब्लम है वो आपको पता है कि मैं बहुत ही अगर कर्जे में डूब गया अगर कोई, बहुत ज़्यादा कर्जों में, लाखों के करोड़ों के कर्जे में डूबा हुआ है, तो आप उसके नौ दाने पहने, चौवन दाने पहने, आप जितने ज़्यादा हो पाए आप उसको पहने।
हम्म। हम्म।
बट क्योंकि कलयुग के अंदर इतनी बड़ी माला पहनने जो है हम पहन नहीं सकते हैं, एक तो वेट है और ऊपर से थोड़े से बल्कि होते हैं रुद्राक्ष, नेपाली रुद्राक्ष जो होते हैं, तो हम ये बोलते हैं कि कम से कम आप तीन दाने तो पहने, ऑड नंबर से स्टार्ट करें आप।
हम्म। ओके।
तीन रुद्राक्ष पहने आप, पाँच पहने, सात पहने, नौ पहने, और हो सकता है तो साथ में छोटे वाले इंडोनेशियन रुद्राक्ष का ऐड कर लें आप।
सात पेन कॉम्बिनेशन बना लें।
कॉम्बिनेशन मतलब वो छोटे होते हैं इंडोनेशियन कंपैरेटिवली, तो उसकी माला बना लें, तीन दाने नेपाली लगा लिए तो मल्टीपल ऑफ नाइन आ जाएगा, 54 बीड्स, 108 बीड्स आप उसके पहन सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और शास्त्रों में इसका भी बखान है कि वहाँ पे ये लिखा गया है कि बॉडी के हर पार्ट में रुद्राक्ष को पहनना कहा गया है। जैसे शिखा के ऊपर आप पहन सकते हैं, बाजू पे पहन सकते हैं, छाती पे पहनने के लिए बोला है, कानों में पहनने के लिए बोला है, और कलाई में पहनने के लिए बोला है, गले में पहनने के लिए कहा गया है।
हाँ। जी। हम्म।
तो वहाँ पे कहा गया है कि इतने हज़ार रुद्राक्ष शोल्डर पे पहन लेने चाहिए। तो वहाँ पे टिल द नेवल पॉइंट आप रुद्राक्ष को पहन सकते हैं।
हज़ार। हाँ।
बट भागवतम में और कई शास्त्रों में यह भी कहा गया है कि कुछ स्पेसिफिक मुखी कौन से बॉडी पार्ट पे पहनने चाहिए। फॉर एग्जांपल मैं आपको बता दूं, हाँ, जैसे कि मुझे अभी पीछे किसी ने किसी का Instagram चैनल भेजा, तो वो सेलर जो है सारे मुखी के रुद्राक्ष के ब्रेसलेट बना रहे थे।
ब्रीफ कर दिया। हाँ। हम्म। Hi, this your host Varun Wadhwa. ये आपको पता है, बट दूसरी चीज़ आपको नहीं पता है, नीचे सब्सक्राइब का बटन है जो फ्री है, आप दबा क्यों नहीं रहे हो? हम देख रहे हैं इतने सारे लोग ये वीडियोस देखते हैं, इतने सारे लोग AdornTalks हिंदी podcast को पसंद कर रहे हैं, पर सब्सक्राइब सिर्फ सत्रह परसेंट लोगों ने किया है। तो अगर बाकी के लोग भी सब्सक्राइब कर देंगे तो हम शायद वन मिलियन के ज़्यादा दूर नहीं रहेंगे। सो प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है, आपको हमारी मेहनत AdornTalks टीम की मेहनत पसंद आ रही है, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना कंसिडर करें और बेल आइकॉन जरूर दबा दें, क्योंकि हम हर वेडनेसडे फ्राइडे नाइन पी एम शार्प आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन AdornTalks हिंदी एपिसोड निकालते हैं। और आपके जो भी सवाल हैं, जिन भी गेस्ट से सवाल हैं, आप नीचे दिए गए फॉर्म में पूछ सकते हैं। हम लोगों ने एस्ट्रोलॉजर्स अपने पास हायर करना शुरू कर दिया। सो, आपकी सेवा में AdornTalks हिंदी podcast की पूरी टीम हाजिर है।
तो अब उनको पता ही नहीं है कि कौन से रुद्राक्ष जो है हाथ में पहने जाएंगे, कौन से गले में पहने जाएंगे।
ओके।
फॉर एग्जाम्पल पांच और छह मुखी और सात मुखी भी राइट हैंड में पहनने के लिए बोला गया है।
ओके।
चौदह मुखी माथे पे पहनने के लिए बोला गया है बीच में।
हाँ।
नहीं तो बाय डिफॉल्ट जितने भी रुद्राक्ष हैं आप गले में पहन सकते हैं। इसका एक और रीजन है, क्योंकि जब आप,
अगर I am sorry I am cutting, अगर हम कोई जैसे बोला गया राइट में पहनने के लिए और अगर हम गले में डाल लेते हैं या लेफ्ट में डालते हैं, तो क्या वो नेगेटिव इम्पैक्ट करेगा या वो कुछ इम्पैक्ट ही नहीं करेगा?
देखिए सबसे पहले मैं ये बता दूं, रुद्राक्षा का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई भी नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं है।
हाँ। हम्म।
बट जब हम बात करते हैं रुद्राक्ष के गले में पहनने की या हाथ में पहनने की, तो उसके पीछे हमें फिर से साइंटिफिक रीज़न देना होगा, क्योंकि नाइनटीन एटीज़ में जो स्टडी हुई है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में, उसमें यह कहा गया है कि रुद्राक्ष जो है एक्यूप्रेशर से काम करता है।
जी।
हमारी बॉडी के अंदर पिट्यूटरी ग्लैंड होता है, जो मास्टर ग्लैंड जिसको बोलते हैं, और पिनियल ग्लैंड होता है, जो ट्रिगर करता है कि कौन सा ग्लैंड किस मात्रा में हार्मोन को प्रोड्यूस करेगा।
हम्म। राइट। हाँ।
तो वहां से वो रेगुलेट करता है। जब एक्यूप्रेशर इफेक्ट होता है, क्योंकि आपने देखा होगा जब एक्यूप्रेशर कराने जाते हैं लोग तो वो एक पॉइंट को प्रेस करते हैं, तो हर एक मुखी का अपना एक एक्यूप्रेशर इफेक्ट है।
हम्म हम्म। राइट। वाओ।
और जब आप उसको अपने हार्ट चक्रा के पास पहनते हैं, अनहाटा चक्र के पास, तो वहां से जो है आपके ग्लैंड्स की सिक्रीशन, केमिकल रिलीज होते हैं।
या। हाँ।
और सेरोटोनिन जो बोला मैंने, न्यूरोट्रांसमीटर पल्सेस, क्योंकि इसकी डायनामिक पोलैरिटी है, मैग्नेटिज्म है, ये आपकी जो कॉस्मिक एनर्जी है उसको हार्नेस करता है।
हम्म।
आपने देखा होगा ऋषि मुनि पहले ज़माने में पहाड़ों पे जाके रुद्राक्ष को पहन के ध्यान और तप किया करते थे। ऐसा क्यों था?
हम्म।
क्योंकि ये आपकी कॉस्मिक एनर्जी को हार्नेस करता है।
वाओ, मेक सेंस।
तो इसको अनहाटा चक्र के पास जब आप पहनते हैं तो बहुत अच्छा इफेक्ट इसमें देखने को मिलता है। अब ऐसा नहीं है कि जैसे मैंने बोला सात मुखी पहन ले तो पैसा आ जाएगा, अब ऐसा नहीं है सात मुखी पहन लिया पैसा बरस गया उसके बाद।
हम्म।
आपके क्या है कि आपकी माइंड की ओरिएंटेशन, मेंटल ओरिएंटेशन आपकी चेंज करेगा, आपको बेटर डिसीजन मेकिंग की तरफ लेके जाएगा।
हम्म। राइट।
वो अपॉर्चुनिटीज तो पहले भी आ रही थी बट आप उसको इग्नोर कर रहे थे, बट वो रुद्राक्ष पहनने से न्यूरोट्रांसमीटर से आपका क्या हुआ, राइट ब्रेन ज्यादा एक्टिव हो गया। उसको पहनने से आपको एकदम पता लग गया कि ये अपॉर्चुनिटी मेरे पास आई है, अगर इसको बुना लूँ तो मेरी इनकम में ऐड हो सकता है।
सेंसेस वगैरह सब बढ़ रहे हैं।
हाँ, ऑब्वियसली हमने लोगों के काफ़ी टेस्टिमनीज लिए रुद्राक्ष पहनाने के बाद, तो हर किसी ने एक कॉमन फीडबैक दिया, I am able to take better decisions in life now, even की things are not moving but I am more calm and composed now.
वाओ। हाँ। हाँ।
और उनको ये है कि ये मैं काम ये कर लूंगा अगर मैं ऐसे करूंगा, now I have got the path और मुझे पता है कि इतने टाइमलाइन में मैं ये काम को अचीव कर लूंगा।
क्लैरिटी और सब मिल रहा है। बहुत सारे ऑडियंस में लाखों लोग अभी देख रहे हैं और मेरी तरह मैं भी खुद और जानना चाहता हूँ, लाइक और क्लैरिटी, तो क्या मैं किसी बुक से रेफरेंस लूँ या कहाँ जाऊँ, कैसे सीखूँ,
हम्म। उसके लिए देखिए, अब आजकल के टाइम में, हाँ आजकल के टाइम में इतनी बुक्स हर किसी के पॉसिबल नहीं है पढ़ना, तो हम इसके ऊपर तीन दिन का एक कोर्स कराते हैं, Rudraksha Course जो है वो ट्रेडमार्क है हमारे नाम के ऊपर।
या आप सिखा रहे हो कुछ? राइट। ओके। ओके। जी। ओके।
तो हिंदुस्तान का पहला रुद्राक्ष का कोर्स मैंने ही डिज़ाइन किया था 2021 में।
हम्म।
और जैसे कि मैं बता रहा था कि जेमोलॉजी के ऊपर बहुत सारे कोर्स हैं हिंदुस्तान में, बट मुझे जो है एक भी कोर्स ऐसा नहीं मिला कि रुद्राक्ष के ऊपर कोई कोर्स कराता हो।
हम्म।
और रुद्राक्ष के ऊपर अगर कोर्स कराया भी जाता है कि astrology के अंदर ही एक चैप्टर बना के भी पढ़ा दिया जाता है, तो बहुत ही बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है कि ये प्लैनेट को रूल करता है, ये देव को रूल करता है, जो हर जगह अवेलेबल है। बट इतनी डीप नॉलेज के लिए क्वालिटी कैसे देखनी है, ये मिथ्स और फैक्ट्स कैसे हटेंगे, ये कोई नहीं बताता है। तो उसके लिए हम तीन दिन का रुद्राक्ष बहुत ही एग्जॉस्टिव कोर्स कराते हैं, और उसके अंदर A to Z about Rudraksha, हमारा एक four point quality check system हम सिखाते हैं उसके अंदर कि आप अगर आप एक लेमन हैं, इसके लिए कोई भी बैकग्राउंड की ज़रूरत नहीं है आपको, ना numerology के ना astrology के।
हम्म। हम्म।
अगर आप एक IT engineer भी हैं, अगर एक हाउसवाइफ भी हैं, तो आप इसको कर सकते हैं कि रुद्राक्ष क्या है, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, कितने मुखी का क्या फंक्शन होता है, इसको डीप में पढ़ाएंगे, उसके पीछे की माइथोलॉजिकल स्टोरीज हैं हमारी, उसको जानने में मज़ा आएगा। हर एक मुखी एक एक पाप को धोता है, एब्जॉल्व करता है, ऐसा कहा गया है शास्त्रों में, उसको जानेंगे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद उसके फोर पॉइंट सिस्टम से उसकी क्वालिटी को जाने में कि एक लेमैन जाके रुद्राक्ष को खरीदने से पहले क्या क्या बातें पूछ सकता है।
हम्म।
और हमारी वर्ल्ड की सबसे बड़ी community है 800 प्लस लोगों की, जो रुद्राक्ष एक्सपर्ट हैं, और मानिए मेरी बात कि वो आज मार्केट में जाते हैं और सेलर से पूछते हैं एक सवाल, तो उसके पास जवाब नहीं होता देने के लिए, क्योंकि वो इतने ट्रिकी क्वेश्चंस हैं, क्योंकि जो सेलर्स हैं उनको भी नहीं पता इसके सवाल, क्योंकि वो चीज़ जो है गलत चीज़ है इसके बारे में पूछ रहे हैं।
हम्म। <laughs> हम्म। वो तो बेसिकली ट्रेडिंग हो रही है।
जी जी
वाह, एक मेरे को नहीं पता कितने लोग लेंगे पर मैं तो लेने वाला <laughs> एक एक तो कस्टमर आ गया।
हाँ। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
वाह, ओके। सो जैसे अब एक ऑनलाइन सवाल ये भी था जब मैं रिसर्च कर रहा था कि जैसे बहुत लोग रुद्राक्ष धारण कर लेते हैं तो उनको फिजिकल होने में अपने पार्टनर के साथ थोड़ा ऑकवर्ड लगता है कि उनको लगता है कि बहुत डिवाइन चीज़ उन्होंने पहन रखी है, तो इसके पीछे भी कुछ लिखा है हमारे शास्त्रों में या वर्णों में?
हम्म हम्म हम्म। जी बिल्कुल, हमारे शास्त्र बिल्कुल क्लियर हैं।
हाँ, बताइए।
श्रीमद् देवी भागवतम बुक नंबर ग्यारह चैप्टर नंबर सात, सुप्त पीते सदा कालम रुद्राक्षम धारयन नरा।
हम्म। हम्म।
मतलब सोते समय, पीते समय, अर्थात सभी कालों में मनुष्य को रुद्राक्ष को धारण कर लेना चाहिए।
ओके।
कब रुद्राक्ष को धारण नहीं करना चाहिए वहां नहीं लिखा है।
ओके।
अगर मैं अपने मुंह से कुछ भी बना दूं तो वो मैं बना ही रहा हूं जस्ट, और फिर मेरे बाद लोग उसको और मोल्ड कर सकते हैं, क्योंकि ये सारी फायर की तरह फिर फैल जाती हैं, यार ऐसे करते हो ना, ऐसे मत पहनो।
हम्म। हम्म।
बट शास्त्र हमारे बहुत सिंपल है, वहाँ पे ये लिखा गया है कि इसको 24 घंटे 24/7 इसको पहन लेना चाहिए। बट हम ये, हाँ, बट हमारी वैदिक परंपरा ये कहते हैं कि हाँ, फिजिकल इंटीमेसी के टाइम पे इसको उतार देना चाहिए, आ, और जो है शमशान जाते हुए इसको उतार देना चाहिए, क्योंकि मैंने क्या बोला, ये आपकी एनर्जी को हार्नेस करती है।
मतलब अपनी लाइफस्टाइल का पार्ट बना लो। हम्म।
अब इसको नहीं है पता रुद्राक्ष होगी ये पॉजिटिव है नेगेटिव है, वहाँ पे नेगेटिव एनर्जीज हैं तो वो हार्नेस उसको करने लगेगा रुद्राक्ष। तो क्रेमेशन ग्राउंड पे जाते हुए आप इसको उतार सकते हैं, और रात को सोने से पहले आप इसको उतार दें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसके अंदर जो है स्ट्रीक्स होते हैं वो झड़ सकते हैं। जब आप इसको, हो सकता है कि आपका वेट रुद्राक्ष के ऊपर आ जाए तो वो टूट सकता है, टूट सकता है, और डिस्कम्फर्ट भी है, थोड़े बड़े होते हैं नेपाली रुद्राक्ष, तो आप इसको सोने से पहले उतार दें, किसी सेफ प्लेस पे रख दें, और सुबह नहाने के बाद दोबारा ग्यारह बार ओम नमः शिवाय बोल के इसको पहन लें, धारण कर लें।
और डिस्कम्फर्ट भी है। हाँ। परफेक्ट, परफेक्ट। जितने रह गए थे आप उनके बारे में बताइए, मुखी के बारे में।
हाँ, तो हम बात करते हैं अब आठ मुखी रुद्राक्ष की। तो आठ मुखी रुद्राक्ष भगवान शिव के पुत्र गणेश जी को रिप्रेजेंट किया गया है, मतलब वो रिद्धियों और सिद्धियों के दाता हैं।
हम्म।
तो ऐसा कहा जाता है जो आठ मुखी पहन लेता है उसको सारी रिद्धियां और सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं। तो जो लोग योगा मेडिटेशन में इन्वॉल्व हैं, जो साधना करते हैं, उनके लिए बहुत ही अमेजिंग है।
वाह।
और रुके हुए काम जो है बन जाते हैं आठ मुखी से।
हम्म। हम्म।
अगर कोई आपका कोई स्टम्बलिंग ब्लॉक है लाइफ में, जैसे स्पेशली जो इसका जो रूलिंग प्लेनेट है वो है राहु। कुछ लोग बाहर जाने के लिए अप्लाई करते हैं, वीज़ा के लिए, वर्क वीज़ा के लिए, पीआर के लिए।
हम्म।
तो अगर समय आपका अनुकूल है, अगर समय आपका आ गया, तो अपने लक को एलिवेट करने के लिए आप आठ मुखी पहन सकते हैं।
हम्म।
तो रुका हुआ काम जो है निकल जाएगा। राहु मतलब ऑल्सो फ्लो ऑफ मनी, तो पैसे के फ्लो को भी बढ़ाता है आठ मुखी, बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। राहु की दशा में पहन सकते हैं। शनि की दशा में सात और आठ मुखी को दोनों को कंबाइन करके पहना जा सकता है।
हम्म।
तो आठ मुखी It's like the obstacle remover rudraksha which anybody can wear. Nine मुखी की बात करते हैं, uh, नौ मुखी रुद्राक्ष देवी दुर्गा को रिप्रेजेंट किया गया है। तो अक्सर लोग पूछते हैं कि कोई फीमेल के लिए स्पेशलाइज्ड रुद्राक्ष है, तो ये है।
हम्म। हम्म।
हालांकि कोई भी जेंडर कोई भी पहन सकता है, बट नौ मुखी स्पेशलाइज्ड फॉर फीमेल्स, क्योंकि उसके नौ मुखों में नौ देवियों का वास है।
ओके।
हम नवरात्रे रखते हैं तो हर एक दिन एक एक देवी को दिया गया है, तो उसके नौ मुखों में नौ देवियों का वास है।
वाओ। हाँ। जी।
तो फीमेल्स इसको पहन सकती हैं, अगर हाउसवाइफ हैं तब भी इसको पहन सकते हैं। तो करेज, ब्रेवरी और नेगेटिविटी को दूर करता है नौमुखी, और आपकी इनकम को भी एक हद तक एलिवेट करता है नौमुखी रुद्राक्ष।
हम्म। हम्म।
उसके बाद आता है दसमुखी रुद्राक्ष। नौमुखी रुद्राक्ष का रूलिंग प्लेनेट है केतु।
हम्म।
तो अगर आपको केतु के मैलेफिक इफेक्ट्स हैं आपके चार्ट में या अनफेवरेबल पोजीशन है तो तब भी आप नौमुखी को पहन सकते हैं। दसमुखी की बात करते हैं तो दसमुखी रुद्राक्ष बहुत ही एक पावरफुल रुद्राक्ष की कैटेगरी में कहा गया है, क्योंकि एक तो ये डबल डिजिट का रुद्राक्ष है।
जी।
दस मुखी रुद्राक्ष के बारे में कहा गया है कि दसों जो अवतार हैं भगवान विष्णु के वो इसमें वास करते हैं, और दश दिग्पाल मतलब controller of all the ten directions वो इसको जो है रूल करते हैं।
हम्म।
तो दसों दिशाओं में सफलता के लिए पहना जाता है दस मुखी रुद्राक्ष।
वाओ।
तो दस मुखी रुद्राक्ष स्पेशलाइज्ड है और कहा गया है कि इसके अंदर जो आपकी सात पुश्तें हैं आने वाली उनको प्रोटेक्ट आप कर लेते हैं अगर आप सात मुखी दस मुखी को आप पहन लेते हैं।
हम्म।
दस मुखी रुद्राक्ष आपके जो है आपकी इंसोम्निया में भी बहुत अच्छे रिजल्ट हैं।
ओके।
अगर किसी को नींद नहीं आती है या मेंटल कामनेस के लिए अगर वो पहनना चाह रहा है तो दस मुखी बहुत ही एक अच्छा रुद्राक्ष है। और इसको वास्तु दोष में भी यूज़ किया जाता है। इसका एक दाना घर के सेंटर में ब्रह्म स्थल में अगर आप हैंग करें, जिसको वास्तु दोष निवारक कहा जाता है, तो इससे घर के जितने भी वास्तु दोष हैं वो नलिफाई हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
ग्यारह मुखी की बात करें तो ग्यारह मुखी भगवान शिव के ग्यारह रुद्र यानी कि हनुमान जी को जो है डिनोटेड है।
जी।
तो हनुमान जी का बीड है ग्यारह मुखी। और ग्यारह मुखी की ये खासियत है कि ब्लैक मैजिक, किसी भी तरह का किसी ने कुछ कर दिया है, कैसे लोग बोलते हैं कि यार मेरे ऊपर किसी ने कुछ कर दिया, तो उसके लिए बहुत ही स्पेशलाइज्ड बीड है ग्यारह मुखी।
हाँ। हम्म।
भूत पिशाच निकट नहीं आवे, ग्यारह मुखी is the one of the specialised bead. ग्यारह मुखी की एक और खासियत है, it heals multiple health issues.
हम्म।
जैसे लोग कहते हैं कि किडनी से रिलेटेड समस्या है, हार्ट इश्यूज हैं उनको, तो उसके लिए भी ग्यारह मुखी बहुत ही कारगर है। आप एक सिंगल दाना ग्यारह मुखी आप पहन सकते हैं। और करेज, ब्रेवरी के लिए, नेगोशिएशन स्किल्स के लिए, कॉन्फिडेंस के लिए ग्यारह मुखी को धारण किया जाता है।
हम्म।
बारह मुखी रुद्राक्ष की बात करते हैं तो बारह मुखी रुद्राक्ष सूर्य और विष्णु को रिप्रेजेंट करता है।
हम्म। जी।
तो जैसे कि ये जो बारह मुखी है, it's one of my favourite bead in double digit.
Okay.
इसके मैंने बहुत अच्छे इफेक्ट देखे हैं। एंटरप्रेन्योर्स, बिजनेस पर्सन्स के लिए बहुत ही अच्छा रुद्राक्ष है बारह मुखी। अक्सर मैं ये कहता हूँ कि अगर आप कॉम्बिनेशन बना रहे हैं रुद्राक्ष का, जैसे कि आप पाँच छः सात मुखी पहन रहे हैं, तो एक दाना डबल डिजिट का स्पेसिफिकली बारह मुखी ऐड कर लीजिए और फिर देखिए कमाल।
हम्म।
तो इससे जो है बहुत अच्छे रिजल्ट देखे गए हैं, रुके हुए काम बनते हैं लोगों के।
हम्म।
कोई भी अगर पॉलिटिक्स में जाना चाहता है या उसमें एक्सेल करना चाहता है तो बारह मुखी रुद्राक्ष उसको हाईली रिकमेंडेड है। फिर से बारह मुखी के बारे में शास्त्रों में कहा गया है कि ये जितनी भी तरह के हेल्थ इश्यूज हैं उनको जो है क्योर करने में हेल्प करता है।
हम्म।
और दूसरा आपकी इंद्रियों पे वश के लिए बारह मुखी पहना जाता है। तो अगर किसी को कोई भी बुरी आदत है, लिकर्स है, नॉनवेज लेता है या किसी भी तरह की बुरी आदत है, तो वो भी बारहमुखी को पहन लेता है, तो उसको एक हेल्प मोटिवेशन मिलती है उस आदत को छोड़ने के लिए।
हम्म। हम्म।
तेरह मुखी की बात करते हैं तो तेरह मुखी बहुत ही एक करिज्मेटिक रुद्राक्ष है, क्योंकि यहाँ से अब रुद्राक्षा की हाई एंड रेंज स्टार्ट हो जाती है। और तेरह मुखी एक रेयर कैटेगरी का रुद्राक्ष है, क्योंकि बारह के बाद जब आप जाते हैं तो रुद्राक्ष का दाम बढ़ जाता है और अवेलेबिलिटी कम हो जाती है।
जी।
तो तेरह मुखी के कीवर्ड्स हमेशा तीन मैं बोलता हूँ कि करिश्मा, ऑरा एंड अट्रैक्शन, इसके लिए यूज होता है।
हम्म।
उसके जो रूलिंग प्लैनेट हैं दैट इज वीनस, शुक्र। तो जैसे कि छह मुखी भी बताया था मैंने वीनस का, तो अब जो लोग अपग्रेड करना चाहते हैं तो वो छः से बारह तेरह के ऊपर सीधा आ सकते हैं।
जी।
तो जितने भी आप बॉलीवुड एक्टर्स देख रहे हैं ना, जो अच्छे टॉप के आज बॉलीवुड एक्टर्स हैं जो रहे हैं, उन्होंने एक ना एक टाइम पे तेरह मुखी पहना ही पहना है।
हम्म। हम्म। वाह।
अब मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता यहाँ पे, बट एक एग्जांपल दे देता हूँ जो पब्लिक स्पॉटलाइट में रही हैं, दैट इज़ शमिता शेट्टी जी।
बताइए। हम्म।
उन्होंने कुछ सीजन पहले आपने देखा होगा रुद्राक्ष पहन के ही बिग बॉस में आई थी वो, पहले ओटीटी में और फिर मेन बिग बॉस में।
हम्म।
तो उन्होंने गले के अंदर गौरी शंकर रुद्राक्ष पहना हुआ था और स्फटिक की माला थी और एक रुद्राक्ष और था।
हम्म।
आ, तो अब देखिए कि जो सेलिब्रिटीज़ हैं, पॉलिटिशियंस हैं, कुछ जो हैं, क्योंकि रुद्राक्ष की माला अंदर हाइड हो जाती है, जेम्स दिखते हैं सामने, तो वो आपको पता नहीं लगता कि क्या पहना है।
हाँ।
तो कभी ना कभी ऐसा बोला जाता है कि किसी पॉलिटिशियन, बिजनेस टाइकून, लीडर्स और सेलिब्रिटी ने कभी ना कभी रुद्राक्ष को धारण किया ही होता है एक ना एक बार अपनी लाइफ में। तो तेरह मुखी बॉलीवुड एक्टर्स के लिए बहुत अच्छा है, थिएटर आर्टिस्ट के लिए।
वाह। जी।
अगर आपका बोलने का काम है, पब्लिक स्पीकर है, ओरेटरी का काम है अगर आपका, तो भी तेरह मुखी आपके लिए अच्छा है।
जी।
तेरह मुखी का मतलब लग्जरी है, ऐसा कहा गया है शास्त्रों में कि ये इंद्र और कामदेव को रिप्रेजेंट करता है।
हम्म। हम्म।
तो करिश्मा और अट्रैक्शन के अलावा जो लग्जरी से रिलेटेड जो भी हाई एंड लग्जरी की तरफ आप, अगर आप जाना चाहते हैं, अपनी इनकम को बूस्ट करना चाहते हैं, तो तेरह मुखी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है आपके लिए।
राइट। हम्म।
उसके बाद चौदह मुखी की बात करते हैं तो चौदह मुखी one of the powerful rudraksha in one to fourteen mukhi, and it is also very expensive, the most expensive rudraksha in one to fourteen range. तो एक मुखी uh, जो है नेचर में होता नहीं है, बट क्योंकि वो कैप्टन कहा गया है, तो अगर वो कैप्टन है तो चौदह मुखी वाइस कैप्टन है, और जब कैप्टन टीम में नहीं होता तो वाइस कैप्टन ही कैप्टन होता है।
हम्म। हम्म।
तो चौदह मुखी के बारे में ऐसा कहा गया है कि भगवान शिव के तीसरे नेत्र से निकला हुआ रुद्राक्ष है।
वाह।
This is like the Devmani, तो मतलब ये भगवान शिव के तीसरे चक्षु से निकला हुआ रुद्राक्ष है चौदह मुखी।
हम्म।
इसके जो रूलिंग प्लैनेट है वो है मंगल और शनि, और ये जितने भी प्लैनेट्स हैं सबको जो है कंट्रोल करता है चौदह मुखी।
ओके।
चौदह मुखी के अंदर कहा जाता है कि एक से तेरह मुखी रुद्राक्ष की पावर मिलती है।
जी। हम्म।
तो इसको अगर आप थर्ड आई पे पहने, इसको लगा के अगर आप मेडिटेट करें तो आपकी लेटरल थिंकिंग, आपकी इंट्यूशन बहुत हद तक डेवलप हो जाती है।
जी। हम्म।
हालांकि कोई भी मुखी का आप रुद्राक्ष पहनेंगे तो आपकी लेटरल थिंकिंग, आपकी प्रेडिक्शन करने की पावर जो है, डिसीजन मेकिंग पावर जो है वो एलिवेट होगी होगी। बट चौदह मुखी लैब की रिसर्च में ये स्पेसिफिक रुद्राक्ष है।
हम्म। वाह।
परफेक्ट। ऑनलाइन हमने देखा है कि एक मुखी रुद्राक्ष के अराउंड बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सीज हैं। कोई कहता है कि मिलता ही नहीं है, कोई कहता है कि यही संपूर्ण है, क्या उसको भी थोड़ी क्लैरिटी दो हमें।
ये तो सबसे बर्निंग क्वेश्चन पूछ लिया आपने, तो बहुत ही कंट्रोवर्सी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है एक मुखी का।
जी बताइए। हाँ जी।
तो एक मुखी, क्योंकि मैंने क्या बोला कि इसको राजा कहा गया है, Bhagwan Shiva ने बोला है कि इसके अंदर स्वयं मैं हूँ, इसको धारण करना, तो एक मुखी की काफ़ी डिमांड है मार्केट में।
हम्म।
तो एक मुखी एक मुखी बहुत ही लोग इसमें सेल करते हैं, कोई भी दाना उनको दे दिया जाता है। तो इसमें मैं बता दूं सबसे पहले कि जब मैंने शुरू में बताया था इंडियन, इंडोनेशियन और नेपाल, तीन वैरायटी आती हैं।
जी।
अब इसके अंदर सबसे पहले बात करते हैं इंडियन वैरायटी की। एक आती है हरिद्वार की वैरायटी जो हरिद्वार देहरादून में मिलती है, और दूसरी आती है आपकी साउथ इंडिया की।
हम्म। ओके।
साउथ इंडिया, ये दो आपको मिलेंगे जो ये भद्राश की कैटेगरी में फॉल करते हैं, स्पेसिफिकली जो हरिद्वार और देहरादून का है।
हम्म।
इसका जो साइंटिफिक नेम है जो हरिद्वार देहरादून वाला है वो है एलियोकार्पस सिक्कीमेंसिस। तो ये जो है ये वैरायटी आपको हरिद्वार देहरादून में मिलेगी। ये भद्राक्ष, मतलब मैं बता दूं भद्राक्ष होता क्या है। भद्राक्ष शिव पुराण में कहा गया है कि भद्र मतलब निम्न कोटि का, वो होता तो सेम स्पीशीज क्या है, मतलब जो आपका रुद्राक्ष है that belongs to the family of Elaeocarpus, तो ये भी एलियोकार्पस को ही बिलोंग करता है।
हम्म। हम्म।
बट शिव पुराण में कहा गया है कि उसमें प्राकृतिक छेद होना चाहिए रुद्राक्ष में, और नेचुरल होल होना चाहिए, और पूरा गोल होना चाहिए। अब ये जो भद्राक्ष है जो हरिद्वार देहरादून में मिलता है, ये चपटा होता है, ये गोल नहीं होता, ना इसमें नेचुरल होल होता है।
ओके।
इसमें नेचुरल होल करते हैं वो लोग धागे में डालने के लिए इसको। तो सबसे पहले तो जब आप होल कर देते हो रुद्राक्ष में मैनुअली, तो उसकी जो क्वालिटी है वो नीचे गिर जाती है।
हम्म। हम्म।
जो सबसे ज़्यादा जो इसका खेल होता है वो इंटरनल स्ट्रक्चर जो होता है रुद्राक्ष का, वो जानने वाला है कि वहीं से उसकी पावर जो है जनरेट होती है रुद्राक्ष की।
राइट।
तो एक मुखी भद्राक्ष एक तो वो मिलता है जो किसी काम का नहीं है, मतलब सी ग्रेड है, वो पहना ना पहना एक ही बात है, मतलब फॉर योर सेटिस्फेक्शन उसको लैब में नहीं पाया गया कि वो इतना इफेक्टिव है ह्यूमंस के ऊपर। उसके बाद आता है आपका सदर्न पार्ट का।
हम्म।
अब it is like the substitute of one मुखी, क्योंकि एक मुखी नेचर में होता नहीं है। जब मैं नेपाल की बात करता हूँ तो जो एक मुखी आपका सदर्न पार्ट का है वो नाइनटीन एटीज़ में एक हरिद्वार के सप्लायर ने इसको इंट्रोड्यूस किया, इसको एक मुखी बोल के।
हम्म।
अब वो काजू की शेप का होता है, काजू दाना बोलते हैं उसको, और उसका जो साइंटिफिक नेम है that is Elaeocarpus tuberculatus.
ओके। हम्म।
उसका जो है कुछ हद तक अच्छा इफेक्ट है, मतलब आप जितने भी हमें टेस्टिमनीज इसकी मिली हैं और जितने भी मेरे सप्लायर्स हैं रुद्राक्ष के, उनके जो पैंतीस साल का तजुर्बा है वो ये कहता है कि हाँ ये अच्छा काम करता है as a substitute of one mukhi, but that is not one mukhi exactly, that is a substitute and considered as the Bhadraksha.
ओके। जी। hmm.
But क्योंकि भद्राक्ष है कि शिव पुराण में ये भी कहा गया है कि भद्राक्ष जहरीला है, आपको इसको नहीं पहनना चाहिए, but that is the half knowledge, क्योंकि भद्राक्ष हमने सिक्किमेंसिस को बोला जो हरिद्वार और देहरादून का वैरायटी है।
Okay. हाँ।
इसको पूरा एक प्योरिफिकेशन प्रोसेस होता है। पंचामृत से अगर आप स्नान करा के भद्राक्ष को भी पहनते हैं तो एक अच्छे इफेक्ट हमने इसके अंदर देखे हैं, अगर आप इसके अंदर छेद नहीं करते, क्योंकि ज़्यादातर सेलर कि मैंने शुरुआती दिनों में जब मैं रुद्राक्ष के बारे में सेल कर रहा था तो एक महाशय थे हरिद्वार के, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, वो तीसरी पीढ़ी है रुद्राक्ष की और वो उसके अंदर होल करके सेल कर रहे हैं काजूदाना को।
हम्म।
और मैंने उनको फिर शिव पुराण का मैंने एक पेज उनको फ़ोटो खींच के भेजा कि सर होल नहीं करते इसके अंदर, तो उस दिन से उन्होंने होल नहीं किया उसके अंदर।
हम्म। हाँ।
तो मतलब कहने का मतलब है कि दे आर अनअवेयर कि इसके अंदर होल करना है या नहीं है। तो बिना होल के अगर आप उसको शुद्धिकरण करके पहनते हैं तो एक अच्छे इफेक्ट आपको देखने को मिलते हैं।
हम्म। जी।
दूसरा है आपका Indonesian variety, that is the Java bead. फिर से वो गोल नहीं होता है, वो चावल के दाने के बराबर होता है और वो जो है उसके अंदर नेचुरल होल भी नहीं होता है, उसके अंदर ड्रिल करना पड़ता है छेद।
हम्म। जी। हम्म।
मतलब ये लगा लीजिए कि एक होल उसका बंद होता है, आप ये लगा लें, क्योंकि नेपाल और इंडोनेशियन रुद्राक्षा दोनों के अंदर जो है होल होता है, बट इंडोनेशियन के अंदर पार्शली उसको ड्रिल करना पड़ता है आपको, मतलब होल की जगह दी होती है ऊपर, क्योंकि वो ऐसे बेरी डंठल के सारे रुद्राक्ष पेड़ से लटका होता है, तो वहाँ पे होल का फॉर्मेशन होता है, तो उसके अंदर होल करना पड़ता है और वो बहुत छोटा होता है, क्योंकि शिव पुराण में कहा है कि जितना बड़ा होगा उतना अच्छा होगा, तो वो चार पाँच एम एम से स्टार्ट हो जाता है, छः एम एम तक आपको मिल जाएगा वो।
ओके। हम्म। हम्म। उतना बेटर है। हम्म।
तो उसको ना एक से ज़्यादा क्वांटिटी में पहनना पड़ता है अगर आपको एक अच्छा ही एक मुखी का इफेक्ट आपको चाहिए, तो वो ऑब्सोलीट हो चुका है, लोग उसको इतने फॉन्ड नहीं है उसके।
इफेक्ट चाहिए तो।
तीसरा एक आता है नेपाल का एक मुखी, जिसको नेपाल का एक मुखी बोल के बेच दिया जाता है।
हम्म।
अब वो क्या है, तो वो क्या है कि वो पूरा गोल है वो दाना, उसके ऊपर बाहर आपको एक मुख दिख रहा है, बट अगर हम साइंस से जाएं तो बॉटनिस्ट हमेशा उसी को एक मुख मानते हैं जिसके अंदर कंपार्टमेंट्स भी उतने मिले, मतलब जो अंदर उसके खांचे होते हैं।
हम्म। हम्म।
रुद्राक्ष का इंटरनल स्ट्रक्चर यहाँ दिखाना पॉसिबल नहीं है। एक रुद्राक्ष के अंदर एक उसका इंटरनल स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर जितने ही बार मुख होते हैं उतने ही अंदर कंपार्टमेंट्स मिलते हैं आपको। और ये जो एक मुखी है जिसके बाहर एक मुख मिल रहा है आपको, that is the deformed under developed bead, वो अंडर डेवलप्ड बीड है।
जी। हम्म।
मतलब नेपाल में क्या हुआ कि सदियों पहले ऐसा एक अंडर डेवलप्ड बीड मिला। अब वो तो नेचर का पार्ट है कि बाहर पूरे मुख आ नहीं पाए, बट अंदर जो उसके कंपार्टमेंट है वो तीन चार या पाँच है।
हम्म।
तो असल में वो तीन चार या पाँच मुखी है, बट लाइन बाहर एक दिख रही है तो लोगों को लग रहा है ये एक मुखी है।
हम्म।
तो ये करके जो है लोग इसको काफ़ी परचेज करते हैं। इवन कि पच्चीस पच्चीस हज़ार का भी लोगों ने मुझे बताया कि उन्होंने इसको लिया है मार्केट से।
हम्म।
काफ़ी लोग एक मुखी के नाम पे छले जाते हैं, कपट हो जाता है उनके साथ। हमारे कोर्स में भी काफ़ी लोग आते हैं जिनके पास एक मुखी था, जैसे कि एक फीमेल थी, वो आई, उन्होंने कहा कि मुझे ये दो लाख रुपए का मिला है, किसी नेपाली पर्सन ने मुझे मुझे दिया है और वो गोल्ड कैपिंग करके दिया है।
हम्म। ओके।
और हिम्मत देखिए इन लोगों की कि वो हरिद्वार और देहरादून का एक मुखी उन्होंने कैपिंग करके उनको दे दिया।
हम्म।
और वो बेचारी फिर वो लैब में टेस्ट हुआ तो वहाँ की हरिद्वार की वैरायटी निकली वो, और सिर्फ उसका मैंने कहा जी अब इसका मूल्य सिर्फ उतना ही है जितनी ये गोल्ड लगा है इसके अंदर।
हम्म।
तो she was very disappointed, क्योंकि एक मुखी के बारे में ये कहा गया है कि एक मुखी जिसके पास भी होगा that will be the most powerful person on the earth.
Right.
तो इसलिए एक मुखी नेचर में होता ही नहीं है, क्योंकि हाँ, भोलेनाथ को पता था कलयुग में इसका मिसयूज होने ही वाला है, तो एक मुखी सिर्फ उगता ही नहीं है, होता ही नहीं है नेचर में।
तो मतलब एक मुखी उगता ही नहीं है। हाँ।
अब आप चाहें उसके अंदर दस साल और लगा लें रिसर्च में, मैं अपने पाँच साल का तजुर्बा, अपने सप्लायर के पैंतीस साल का तजुर्बा मैं यहाँ पे रख रहा हूँ।
हाँ।
अगर मैं आपको खुश करने के लिए बोल दूँ कि हाँ होता है, दस साल में एक बार आपको मिल जाएगा, ऐसे कोई भी चीज़ नहीं होती है। अगर आपको कोई क्लेम कर रहा है एक मुखी है तो that is not one मुखी, और the supplier is ignorant about the internal structure of the rudraksha, क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि इंटरनल स्ट्रक्चर कैसा दिखता है रुद्राक्ष का।
हम्म। राइट। तो मतलब एक मुखी है ही नहीं।
तो ये एक मुखी का मैंने, एक मुखी है ही नहीं, तो हम उसका सब्सिट्यूट देते हैं, दैट इज द काजू दाना, वो सबसे ज़्यादा सेल होता है मार्केट में, तो वो आप पहन सकते हैं।
ओके। हम्म।
But I am not a very big fan of one मुखी, कि एक मुखी मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूँ, क्योंकि uh, मैं फिर से स्क्रिप्चर्स की सेइंग्स पे ज़्यादा बिलीव करता हूँ, तो मैं उसकी जगह बारह मुखी पहनने के लिए बोलता हूँ कि अगर आपको काजू पहनना ही है आप पहन लीजिए काजू दाना, उसके साथ आप बारह मुखी को आप अकम्पनी करिए, क्योंकि वो गोल है और फिर से उसका जो रूलिंग प्लेनेट है दैट इज सन.
बारह मुखी है। हम्म। तो मतलब टेक्निकली वही रिजल्ट आ जाते हैं।
जी हाँ, तो that is the secret of one मुखी। एक मुखी के नाम पे प्लीज़ मैं ऑडियंस से भी यहाँ कहना चाहूँगा कि कोई भी वेबसाइट अगर क्लेम कर रही है एक मुखी है, that is the under developed bead, that must be three, four और फाइव मुखी रुद्राक्षा।
हम्म।
तो या तो आप अपने माइंड से निकाल दें एक मुखी को, या फिर एक मुखी से भी बहुत बराबर आपको एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा। बाकी मुखी भी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हैं, अगर आप अपना फोकस हटा के एक मुखी से बाकी रुद्राक्षास के बारे में डीप स्टडी करेंगे तो।
परफेक्ट। बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिली हमें सारी चीज़ों के जानने के बारे में। आ, सर रुद्राक्ष को देखा जाता है कि मेडिकल उसमें भी यूज़ होता है, तो वो कैसे यूज़ होता है और कहाँ कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं?
जी बिल्कुल, ये तो पाँच हज़ार पूरा साल से हम इसको यूज़ कर रहे हैं मेडिकली भी। हमारी आयुर्वेद में इसको कहा गया है कि ये राजा है जितने भी मेडिसिन हैं।
हम्म। हम्म।
तो रुद्राक्ष के जो पांचों चीज़ें हैं, इसकी जो पेड़ की छाल है, पत्ते हैं, इसका जो अंदर का सीड है, इसका बाहर का जो पल्प है और अंदर जो रुद्राक्ष है, ये पांचों चीज़ें किसी ना किसी आयुर्वेद में किसी ना किसी उसमें ये यूज़ होती हैं।
जी।
रुद्राक्ष का इसका पाउडर बनाया जाता है, पेस्ट बनाया जाता है, रुद्राक्ष के आई ड्रॉप्स हैं।
हम्म।
रुद्राक्ष जो है बहुत अच्छा है कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेज में क्योर करता है।
ओके।
तो ये स्पेसिफिक है। अगर किसी को हाई ब्लड प्रेशर है तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ, तीन दाने पाँच मुखी नेपाल ले लें, अच्छी क्वालिटी आप ले लें, उन्नीस बीस एम एम का रुद्राक्ष आप ले लें।
हम्म।
वो तीन दाने आप तांबे के बर्तन में रोज़ आप भिगोएं रात को, आठ घंटा आपको भिगोना है और सुबह उसका पानी जो है आपने कंज्यूम करना है।
हम्म।
इससे आप नब्बे दिन आप ये करके देखिए और आप देखें अगर आप हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट है तो आप जो रोज़ टैबलेट लेते हैं उसका मिलीग्राम जो है उसका डोजेज कम हो जाएगा।
हम्म।
ये बहुत ही टेस्टेड चीज़ है। तो ये पाँच मुखी से कर सकते हैं। अगर आप डायबिटिक हैं तो पाँच मुखी को रिप्लेस कर सकते हैं छः मुखी से। तो रुद्राक्ष, हर एक मुखी रुद्राक्ष के बहुत सारे मेडिकल बेनिफिट्स हैं। तो अगर मैं बताने पे आऊँ तो एक मुखी हार्ट इश्यूज़ के लिए बहुत अच्छा है।
हम्म। ओके।
आपके अगर बाईपास सर्जरी होने वाली है या हो चुकी है रिकवरी के लिए एक मुखी पहन सकते हैं आप। दो मुखी आपकी मेंटल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है।
हम्म।
तो एंग्जाइटी, स्ट्रेस, डिप्रेशन आजकल बहुत चल रहा है कोविड के बाद, तो आप दो मुखी पहन सकते हैं उसके, या फिर गौरी शंकर रुद्राक्ष पहन सकते हैं, क्योंकि दो मुखी थोड़ा सा एक्सपेंसिव रुद्राक्ष है तो उसकी जगह आप गौरी शंकर पहन सकते हैं।
हम्म।
उसके बाद तीन मुखी रुद्राक्ष है। तीन मुखी again very fantastic remedy for high blood pressure and heart health, क्योंकि मंगल जो है बॉडी में ब्लड को डिनोट करता है, तो ब्लड से रिलेटेड कोई भी एलिमेंट्स है, इवन कि ब्लड कैंसर में भी तीन मुखी को पहना जाता है, तो तीन मुखी वहाँ पहन सकते हैं, ब्लड का कोई इन्फेक्शन है या हीमोग्लोबिन कम है आपका।
हम्म। जी। हम्म।
उसके बाद चार मुखी माइंड से रिलेटेड किसी भी एक्टिविटी के लिए, कोई नर्वस डिसऑर्डर है, एपिलेप्सी में भी काम आता है चार मुखी। चार मुखी आपकी ओरेटरी पावर के लिए अच्छा है। कुछ बच्चे बोल नहीं पाते हैं या हकलाते हैं, तुतलाते हैं, तो उनके लिए चार मुखी बहुत अच्छा है। उनको मिल्क थेरेपी दी जा सकती है कि आप बॉइल्ड मिल्क में आपको रुद्राक्ष को पंद्रह मिनट वो रखना है, चार मुखी को तीन दाने, आप उसके बाद वो मिल्क जो है बच्चे को पिला सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो that is the milk therapy.
Okay. आ, एक मेरे को ये बहुत इंटरेस्टिंग आइडिया लग रहा है कि लोगों को बहुत ज़्यादा हमारे को कमेंट्स आते हैं हेल्थ से रिलेटेड, तो हम एक ऐसा एपिसोड बना सकते हैं जो सिर्फ हेल्थ से रिलेटेड हो कि कौन सा रुद्राक्ष कौन सी डिजीजेस को क्योर करता है और कैसे उसकी रेमेडी क्या है।
जी बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि rudraksha is a proven remedy in Ayurveda.
hmm.
अगर आप पतंजलि आयुर्वेद संस्थान में जाएंगे तो वहाँ पे आप पाएंगे कि वो इंडियन रुद्राक्षा जो वहाँ पे मिलता है उससे ही काफ़ी जो है जड़ी बूटियों के साथ मिक्स करके अलग अलग हेल्थ इश्यूज़ के लिए वो क्योर होता है फ्रॉम हेड टू टो।
जी। वाह।
तो इसके ऊपर जो है काफ़ी बुक्स भी लिखी गई, काफ़ी रिसर्चेज भी हुए। प्रोफेसर बी डी शर्मा हैं, उन्होंने अपनी रिसर्चेस की है इसके ऊपर कि कैसे जो है अलग अलग हेल्थ इश्यूज़ को एड्रेस करता है रुद्राक्ष और कैसे उसके डिफरेंट फॉर्म्स को यूज़ कर सकते हैं हम, कि चार मुखी स्पेसिफिकली एपिलेप्सी के क्योर करता है, उसका रुद्राक्षा का पाउडर बन सकता है, पेस्ट बन सकता है, आई ड्रॉप्स बन सकती हैं।
हम्म हम्म। हम्म। तो I want कि हम एक ऐसा एपिसोड बनाएं जहाँ पे हम हर एक मुखी रुद्राक्ष को जानें और उनसे कौन-कौन सी बीमारी कैसे क्योर हो सकती है।
हाँ,
इतने सारे कमेंट्स आते हैं, हमारे फॉर्म है नीचे community में फॉर्म भर जाते हैं हेल्थ रिलेटेड, तो आप प्लीज़ कमेंट करो और जितने ज़्यादा कमेंट होंगे हम उतनी जल्दी आपके लिए एक एपिसोड और ले आएंगे। अ, एक और सवाल है मेरा, जाते जाते मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि कैसे मतलब कि हमारे को रुद्राक्ष जैसे मैंने मार्केट में परचेज़ किया या मैंने कहीं से ऑनलाइन मंगवाया, अब मेरे को उस रुद्राक्ष को बस सीधा धारण कर लेना चाहिए या चार्ज करना चाहिए, या जैसे मैंने सुना था ऑनलाइन काले धागे में नहीं पहनते, तो ये सारी चीज़ें कैसे करते हैं?
तो रुद्राक्ष को पहनना कैसे है? हालांकि जो रुद्राक्ष है वो पेड़ से जब उतरता है तो तभी एनर्जाइज्ड होता है वो, बट हमारे शास्त्रों में, पद्म पुराण में, स्कंद पुराण में, शिव पुराण में ये कहा गया है कि रुद्राक्ष को मंत्रों से अभिमंत्रित किया जाता है, उसके बाद पहना जाता है।
हम्म। जी।
यानी कि हर किसी मुखी के अलग अलग बीज मंत्र होते हैं।
जी।
तो वो बीज मंत्र जो है आपको उच्चारने हैं, नहीं तो नॉर्मल आप ओम नमः शिवाय या फिर महामृत्युंजय का मंत्र आप हर किसी मुखी के लिए एप्लीकेबल होता है ये।
हम्म।
तो रुद्राक्ष की माला आपके पास जब आती है तो आप सबसे पहले तो आप सबसे भाग्यशाली समझे अपने आप को, क्योंकि काफ़ी जन्मों के उद्धार के बाद आपका जो है पुण्य कमाया है आपने, तभी रुद्राक्ष आपके पास आया है।
जी।
तो रुद्राक्ष को पहले आपने गंगा जल से आपने स्प्रिंकल करना है, आ, उसको शुद्धिकरण करना है, उसके बाद आपने उसकी धूप बत्ती आपने करनी है और सैंडलवुड पेस्ट, येलो वाला सैंडलवुड पेस्ट, और आपने लेने हैं सफ़ेद फूल, क्योंकि भोलेनाथ को सफ़ेद फूल जो है चढ़ाए जाते हैं, तो उससे जो है फूल से आपने जो है तिलक करना है सारे जितने भी मुखी रुद्राक्ष हैं आपके पास आए हैं।
हम्म। हम्म।
उसके बाद आपने जो थर्ड फिंगर है आपकी, that is called as a ring finger, और थंब के बीच पर्टिकुलर हर एक मुख को पकड़ना है और 108 बार हर किसी मुखी का बीज मंत्र जो है आपने उच्चारना है।
ओके।
तो ये 108, जैसे आपने 5, 6 और 7 मुखी मंगाया सपोज, तो 5 मुखी का पहले 108 बार बीज मंत्र करेंगे, 6 मुखी का करेंगे और 7 मुखी का करेंगे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद आपने पूजा स्थल पे आपको, आपके पास Bhagwan Shiva की फोटो होगी या शिवलिंग होगा घर पे, या मंदिर में बैठ के भी इस प्रोसीजर को किया जा सकता है, उन्हीं से टच करके आप वहीं पे रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं।
हम्म।
और काफ़ी बारे में इसमें भी काफ़ी मार्केटिंग गिमिक होता है लोगों का कि काफ़ी वेबसाइट्स क्लेम करती है कि ये एनर्जाइज्ड है, एक्टिवेशन करके हम देते हैं।
हम्म।
अब मैं ये बोलता हूँ कि अगर आप बीमार हैं, मैं दवाई ले लूँ तो आप ठीक हो जाएंगे क्या?
हम्म, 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 नहीं।
तो उनको ये समझना चाहिए कि कलयुग में हैं हम और अपने हाथ से किया हुआ ही कर्म जो है यहाँ पे आएगा काम। ये पहले युगों में हुआ करता था कि राजा महाराजा बहुत बिजी रहते थे अपने डेली एक्टिविटीज़ में, तो उनके बिहाफ पे वो जो है यज्ञ किया जाता था और आहुतियाँ दी जाती थी उनके नाम की, तो उसका फल जो है उनको मिल जाया करता था।
ब्राह्मण्स करते थे। हम्म।
तो यहाँ पे जब तक आप अपने हाथ से कोई कर्म नहीं करते हैं, वो कर्म आपको आपका अधूरा है या पूरे तरीके से नहीं लगेगा आपको। तो आप ये घर पे बैठ के ही इस प्रोसीजर को किया जा सकता है और ये सारी चीज़ें जो मैंने बताई वो आपके घर में ही मिल जाएंगी आपको, और किसी भी पंडित या ब्राह्मण के पास जाके आपको जाने की जरूरत नहीं है। अगर आप जाना चाहते हैं तो वहाँ वो करवा देंगे आपको, बट आपको वहाँ पे प्रेजेंट होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म, ओके।
तो इसको करने के बाद आप इसको पहन सकते हैं। और इसका मैं बता दूं कि लोग अक्सर ये भी सवाल पूछते हैं कि कितने दिन में इफेक्ट आएगा सर।
जी।
सबसे पहले तो मैं बता दूं कि बिलीफ जो है आपका सबसे ज़्यादा काम करेगा। आप रुद्राक्ष को कभी टेस्ट ना करें कि मैं रुद्राक्ष यार जेम्स तो बहुत पहन लिए, क्रिस्टल्स तो बहुत पहन लिए, अब मैं रुद्राक्ष भी टेस्ट करके देख लेता हूँ।
हम्म।
सर आप कोई नहीं है जो रुद्राक्ष को टेस्ट करेंगे, ये भोलेनाथ की डिवाइन पावर है जो आपके पास आ रही है।
हम्म।
रुद्राक्षा ने आपको चूज किया है कि आपके पास आएगा वो, तो आपके ऊपर है कि आप कितना हैंडल उसको करेंगे, उसकी एनर्जी कितनी ले पाएंगे आप। तो मैंने ये देखा है कि पहले एक हफ्ते में आपको जो है फीवर हो सकता है। मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट मैंने ये देखा है कि लोगों का पेट खराब हो जाता है।
क्योंकि आपके जो है बॉडी के चक्रास अलाइन ही नहीं है। तो सबसे पहले जो है आपको जो है अलाइन करेगा।
वाह
That is a good news कि आपकी बॉडी की एनर्जी के साथ वो सिंक्रोनाइज कर रहा है।
हाँ। हाँ।
काफ़ी लोग ये भी बोलते हैं कि सर हम तो डर गए, ये साइड इफेक्ट आया हमने तो उतार दिया झट से।
नेगेटिव आया। हाँ।
तो ये तो बल्कि अच्छी बात है कि साइड इफेक्ट अगर आपको आ रहा है पहले एक हफ्ते तक ही रहेगा वो, मतलब मैक्सिमम 72 आवर्स तक लास्ट करता है वो, कि या तो माइल्ड फीवर आ जाएगा आपको, हेडेक हो सकता है।
हम्म।
जैसे जब मैंने पहली बार रुद्राक्ष पहना तो मुझे दो रात स्लीपलेस रहा मैं, नींद बहुत डिस्टर्ब थी मेरी।
हाँ।
तो ऐसा भी हो सकता है आपके साथ, कुछ लोगों को नहीं भी आ सकते। तो हर किसी का एक अपना डिफरेंट एक्सपीरियंस है। बट अच्छी बात यह है कि एक हफ्ते ज़्यादा कोई भी ऐसा इफेक्ट लॉन्ग लास्ट नहीं करता है। और इसके इफेक्ट मैंने एक हफ्ते में भी देखे हैं, इसके इफेक्ट मैक्सिमम आपको नब्बे दिन के अंदर देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि रुद्राक्ष पहनते ही आपके कोई ना कोई काम हो जाएंगे।
हम्म। हम्म।
इवन कि मेरे पास ऐसी टेस्टिमनीज हैं, क्लाइंट्स हैं ऐसे कि अभी रुद्राक्ष जस्ट आके रखा है पैकेज, और जिस काम के लिए वो मंगवाया गया था, जो पर्पस था, वो ऑलरेडी वहाँ से कोई गुड न्यूज़ आ गई है उनके पास।
वाह।
सो, यहाँ पे जो है आपका बिलीफ सिस्टम ज़्यादा काम करेगा। और पूरे मंत्र उच्चारण के बाद अगर आपने रुद्राक्ष को पहन लिया है तो मैं नहीं मानता कि वो रुद्राक्ष काम नहीं करेगा।
हम्म।
और स्पेसिफिकली अगर वो माला सही फॉर्मेशन में बनी है, जो शास्त्रों में कहा गया है, और धागे का कलर भी इसमें मेंशन किया गया है कि रेड कलर हमारे शास्त्रों में सबसे ऑस्पिशियस कलर कहा गया है, क्योंकि लाल रंग जो है हमेशा it's like the passion towards our trinity.
हम्म। हम्म। Got it.
तो लाल रंग की आपने देखा है कि काली माता को बलि दी जाती है लाल खून से।
जी।
वैलेंटाइंस पे भी हम रेड रोज देते हैं ना, to woo, to please the other gender.
hmm.
तो ऐसे ही to please the gods and goddesses we use red colour.
Right.
तो लाल रंग के धागे में जब आप इसको पहनते हैं तो अच्छा इफेक्ट आएगा। हालांकि शास्त्र हमें पीला धागा भी पहनने को यूज़ कर, कर सकते हैं आप, इसको काले रंग का धागा भी आप यूज़ कर सकते हैं, but universally red colour is auspicious.
Red. Perfect sir, बहुत कुछ जानने को मिला मेरे को। बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग एपिसोड था क्योंकि मैं रुद्राक्ष के बारे में बहुत टाइम से, लाइक पॉडकास्ट करने से भी पहले से जानना चाहता था। सो, मेरे लिए बहुत इंटरेस्टिंग एपिसोड था, बहुत कुछ जानने को मिला। आ, बहुत सारे लोग अब रुद्राक्ष खरीदना भी चाहेंगे, तो कोई है वे जिससे आपकी कोई वेबसाइट हो या कुछ भी चीज़ हो?
जी जी बिल्कुल। तो जब मैं रुद्राक्ष के बारे में पढ़ा रहा था, मेरी जर्नी थी, तो मेरी कम्युनिटी ने ये बोला कि सर आप जब बता रहे हैं क्वालिटी के बारे में तो आप हमें सोर्स करके भी दीजिए। तो ये बहुत ही एक टीडियस टास्क रहा मेरा इनिशियल डेज के अंदर।
जी।
मैंने लगभग अपने दस सप्लायर चेंज किए। और एक ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया के अंदर कि क्वालिटी का रुद्राक्ष आपको बहुत वेबसाइट्स पे नहीं मिलेगा आपको।
हम्म।
अब मैं इसको कट शॉर्ट करूँ तो सिर्फ मेरे हाथ में पांच उंगलियां और मैं पांच सप्लायर भी शायद ना गिन पाऊँ कि जो सेलर्स हैं, क्योंकि हमारी कम्युनिटी बहुत शॉर्ट है आज। मैं काफ़ी जो टॉप नॉच सेलर्स हैं रुद्राक्षा के, जो आ, काम करते हैं इसका पीढ़ियों से करते आ रहे हैं, उनसे मैं काफ़ी बात करता हूँ, उनसे मेरा काफ़ी जो है परचेज रहती है रुद्राक्ष की।
हम्म।
तो पांच लोग भी ऐसे नहीं होंगे कि जो एथिकली इसको करते हों। तो एथिक्स का मतलब है कि क्वालिटी कोई दूसरी बोल के दे देना, क्योंकि you are on the mercy of the other person, क्योंकि इसके बारे में नॉलेज नहीं है मार्केट में, तो आप सामने वाले की दया के ऊपर हैं।
हम्म। जी। हम्म।
And also I am not flaunting it, but I am very pleased to say that, I am very proud to say that that we sell best quality of Rudraksha in the country.
जी।
आप हमारे से परचेज करें रुद्राक्ष, हमारी वेबसाइट है रुद्र सम्राट डॉट कॉम, और ये स्टार्टअप जो है वहीं से निकल के आया। लोगों की डिमांड थी कि सर आप एक पोर्टल बनाइए, ई कॉमर्स बनाइए जहाँ से हम रुद्राक्षा को परचेज करें। तो रुद्र सम्राट डॉट कॉम पे आप जा सकते हैं, वहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट रुद्राक्षा एक से लेके सोलह मुखी आपको मिल जाएंगे, अलग अलग कॉम्बिनेशंस भी आपको वहाँ पे रेडीमेड मिल जाएंगे।
हम्म। कुछ स्पेशल AdornTalks community के लिए, क्योंकि फिर वो मेरे को बोलते हैं कि बहुत महंगा पड़ रहा है, कुछ सस्ता कराओ, तो पहले ही मैंने कह दिया, देख लो मैं सोच रहा हूँ आप लोगों के बारे में, कुछ कर दीजिए।
ये हालांकि जी बिल्कुल, हालांकि हमारे रुद्राक्ष बहुत ही कॉम्पिटिटिव हैं इन टर्म्स ऑफ अगर आप क्वालिटी को अगर कंपेयर करें, बट फिर भी since as a gesture for your audience I can offer fifteen percent discount. आप कूपन कोड नीचे आप दे दीजिएगा, वो कूपन कोड अप्लाई होगा।
ओके परफेक्ट, मैं टेन परसेंट सोच रहा था बट फिफ्टीन मिल रहा है, क्या हो रहा है?
Fifteen percent on a minimum shopping of triple nine that will be applicable.
okay Okay, क्या उनको कोड वगैरह यूज़ करना पड़ेगा?
हाँ, वो AdornTalks आप लिख दें नीचे, तो कूपन कोड आप नीचे दे दीजिएगा।
चलो परफेक्ट है, AdornTalks लिख दीजिए और <laughs> हैप्पी शॉपिंग।
जी
ओके परफेक्ट। लास्ट सवाल मेरा सबसे ही रहता है, how was I as a host, कैसा रहा आपका AdornTalks का एक्सपीरियंस सर?
नहीं, मैं बहुत आपका थैंकफुल हूँ और इस माध्यम आपने मुझे ये दिया है रुद्राक्ष के बारे में बताने के लिए, क्योंकि मैंने क्या कहा कि बहुत ही लिमिटेड इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है मासेस में और बहुत लोगों पे काम करना अभी बाकी है।
जी
तो शायद भोलेनाथ की मर्ज़ी रही और आपके पास भी भोलेनाथ का मेरे को लग रहा है कि हाथ है कि तभी इसी वजह से हमने ये मंच चुना है ताकि रुद्राक्ष के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ज़्यादा लोगों तक पहुँचाई जाए।
ऑफ कोर्स, राइट। मज़ा आया आपको? सवाल सही थे मेरे?
जी बिल्कुल बिल्कुल, और मैं आपको I wish you the best of luck and नमः शिवाय to you and everyone.
Thank you sir. ओम नमः शिवाय sir. और आप मेरे थैंकफुल ना होइए, आपको थैंकफुल होना है तो बस शिव जी के थैंकफुल हैं, क्योंकि मैं भी उन्हीं के लिए थैंकफुल हूँ।
जी जी बिल्कुल जी,
So thank you sir, thanks for doing this, बहुत मज़ा आया, बहुत कुछ जानने को मिला। ओम नमः शिवाय सर।
ओम नमः शिवाय।
परफेक्ट।